तो good afternoon all of you. Hmm good afternoon, good afternoon. क्यों? देखो लिमिट बढ़ाने के लिए मैं बढ़ा लूं, लेकिन लिमिट क्या है कि पाँच सौ से ज्यादा पार्टिसिपेंट्स आते हैं तो बहुत डिस्टर्बेंस होता है, बहुत सारा प्रॉब्लम होता है, सिस्टम भी बहुत एक साथ चैट करते हैं, बहुत सिस्टम हैंग करने लगता है, तो प्रॉब्लम होती है। तो हमें पाँच सौ से ज्यादा बच्चों को एक टाइम पे क्लास नहीं करानी है, ठीक है। चलो बॉक्स साइजिंग बता दीजिए। हाँ बॉक्स साइजिंग बता देता हूँ। अभी देखो आपको मैंने बॉक्स साइजिंग इसलिए मैंने पहले नहीं बताया कि आपको बॉक्स साइजिंग बता दूंगा, इजी तरीका आप ढूंढ लोगे और तुरंत आप बना सकते हो। आपको आप फिर मार्जिन पैडिंग पे प्रैक्टिस हाइट विड्थ कम करके आप प्रैक्टिस नहीं हो पाता। तो अब हम बॉक्स साइजिंग बताते हैं, देखो बहुत ही इजी होगा। जैसे मैंने आईडी सेलेक्टर बताया था, क्लास सेलेक्टर आपको बाद में बताया, क्यों आप कि इसलिए बताया था बाद में कि आप आईडी पे पहले प्रैक्टिस कर लो, तो आपको इजी तरीका पहले ही मिल जाएगा, तो कठिन वाले को आप टफ वाले को नहीं यूज करोगे, है ना। तो आज हम लोग देखेंगे बॉक्स साइजिंग। बॉक्स साइजिंग देखेंगे। जैसे आपने यहाँ पे मैं डिवीजन बनाया और डिवीजन में हमने एक बॉक्स बनाया, चलो बॉक्स बनाया, आउटर बनाया, कुछ भी हमने इसकी आईडी दे दी, आईडी और आईडी की क्लोजिंग कर ली। इसमें मैंने कुछ टेक्स्ट लिखा, इसमें हमने कोई टेक्स्ट लिखा, सैंपल टेक्स्ट, आप टेक्स्ट अपने हिसाब से टाइप कर सकते हो। हमने सैंपल टेक्स्ट कॉपी किया और यहाँ से कॉपी करने के बाद कुछ पेस्ट किया, यहाँ से कुछ पेस्ट किया और पेस्ट करने के बाद अब देखो, अब मार्जिन का यूज क्यों करते हो, पैडिंग का यूज क्यों करते हो। चलो मैंने यहाँ पे इस डिवीजन का स्टाइल, ये कौन सा CSS है गाइस बताओ, ये कौन सा CSS है, ये कौन सा CSS है, ये है इंटरनल CSS और इसके अंदर आईडी है तो हैश सिंबल यूज किया, आउटर और इसकी हाइट दे दिया, हाइट दिया, हाइट दिया, हाइट दिया चार सौ पिक्सल, विड्थ दे दिया चार सौ पिक्सल, कुछ भी, और कलर दे दिया मैंने, कुछ कलर दे दिया, बैकग्राउंड, बैकग्राउंड कलर देना है, बैकग्राउंड कलर लाइट ग्रीन कर दिया या स्काई ब्लू कर दिया या रेड कर दिया, कोई भी कलर कर दिया। और इसमें कोई टेक्स्ट लिखा जाना है, टेक्स्ट का कलर हमने व्हाइट कर दिया। इतना एक डिवीजन बनाया है, इतना एक डिवीजन बनाया है। रन करा लेता हूं और रन कराने के बाद कुछ ऐसा आया, हम्म एक मिनट, और रन करा लिया। देखो अब इसमें आप मार्जिन पैडिंग दोगे, मैंने यहाँ पे बॉक्स बनाया, इसकी हाइट क्या है, अभी आपने देखा था हाइट क्या है चार सौ और विड्थ है चार सौ। थोड़ा सा मैं फॉन्ट साइज अगर नहीं दिख रहा है तो मैं बढ़ा लेता हूं। हमने कर दिया font hyphen size, font hyphen size और फॉन्ट साइज कर लिया, आ, चलो बाईस पिक्सल फॉन्ट साइज बढ़ के आ गया।
ठीक है, ऐसा। अब चलो इसकी हाइट आपने देखा कितनी है, देख लो चार सौ पिक्सल, विड्थ है चार सौ पिक्सल। इसमें मैंने यूज करा पैडिंग, पैडिंग यूज करा, पैडिंग पैडिंग यूज करा, और आपको मैंने बताया था कि पच्चीस पिक्सल का पैडिंग दिया तो हाइट कितना बढ़ेगा और विड्थ कितना बढ़ेगा, रिप्लाई आप करो। हाइट इसका पैडिंग के साथ यानी कि इनर के साथ, इनर के साथ इसकी टोटल हाइट कितनी हो जाएगी गाइस बताओ, चार सौ पचास हो जाएगी, होगी कि नहीं? यानी कि बढ़ेगा कितना, यानी कि पैडिंग आपने दिया है तो पैडिंग पच्चीस पिक्सल टॉप से, पच्चीस पिक्सल बॉटम से, पच्चीस पिक्सल लेफ्ट से और पच्चीस पिक्सल राइट से, यानी कि टोटल हाइट बढ़ेगा टॉप बॉटम से पचास, यानी कि टोटल हाइट हो जाएगा चार सौ पचास और विड्थ हो जाएगा चार सौ पचास। आप ऐसे ही पैडिंग बढ़ाते जाओ, आपने पचास कर दिया, आपने पचास कर दिया तो इसकी हाइट क्या हो जाएगी, हंड्रेड पिक्सल बढ़ेगा, हंड्रेड पिक्सल विड्थ बढ़ेगा। टोटल इस बॉक्स की हाइट विड्थ क्या हो जाएगी, हाइट विड्थ हो जाएगी पाँच सौ, पाँच सौ। देखो यानी कि फिर से हाइट बढ़ा। तो अभी क्या है, अभी प्रॉब्लम कोई नहीं है, अभी एक सिंगल डिवीजन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यही डिवीजन आपको मैंने पिछले लेक्चर में क्या बताया था, तीन डिवीजन बनाए थे, वहां पे मार्जिन पैडिंग दे रहे थे तो क्या प्रॉब्लम आ रहा था, जब हाइट बढ़ रहा था, विड्थ बढ़ रहा था तो डिवीजन, आसपास के डिवीजन डिस्टर्ब हो जा रहे थे, यानी कि नीचे ब्रेक होके आने लग रहे थे, तो वहां पे प्रॉब्लम था ना। तो आप ऐसा चाहते हो जैसे हमने बॉर्डर लगाया, पैडिंग दिया है हंड्रेड पिक्सल का और बॉर्डर भी दिया हमने, बॉर्डर दिया, चलो हमने बॉर्डर दे दिया पच्चीस पिक्सल का बॉर्डर दे दिया, पच्चीस पिक्सल सॉलिड और ग्रीन कलर का बॉर्डर दिया। अब इसकी टोटल बॉर्डर और पैडिंग के साथ हाइट कितनी हो जाएगी गाइस बताओ, स्टूडेंट बताओ, यानी कि इसकी अब हाइट विड्थ क्या हो जाएगी। बॉर्डर आपको मैंने बताया था कि बॉर्डर किसी बॉक्स की आउटसेट आता है, बाहर की तरफ बॉर्डर होता है, बाहर बाहर की तरफ बॉर्डर अप्लाई होता है, तो इसको टोटल हाइट क्या हो जाएगी, चार सौ हाइट है, चार सौ विड्थ है और पैडिंग से बढ़ जाएगा सौ, यानी कि पाँच सौ हो जाएगा, और border पच्चीस pixel top bottom left right, यानी कि बॉर्डर से हाइट कितनी बढ़ेगी पचास पिक्सल, टोटल हो जाएगा पाँच सौ पचास और विड्थ हो जाएगा पाँच सौ पचास होगा ना, समझ आ रहा है? तो देखो जितना बॉर्डर दे रहे हो, जितना पैडिंग दे रहे हो, उतनी हाइट विड्थ इसकी बढ़ती जा रही है, ये प्रॉब्लम है। तो आप चाहते हो कि जितना भी, अगर मान लो मैंने टेक्स्ट कम कर लिया, थोड़ा सा टेक्स्ट मैं कम कर लेता हूं, है ना, इसका टेक्स्ट मैं कम कर लेता हूं, चलो टेक्स्ट मैंने कम कर लिया अभी के लिए, और भी कम करना है और भी कम कर लिया, चलो अभी सॉरी इसको हटाया, सॉरी ये कहाँ से क्लोज हो गया, कंट्रोल कैंसिल पे क्लिक हो गया था क्या, ओपन। हम्म तो टेक्स्ट को हमने यहां से टेक्स्ट को हटा दिया। देखो रन कराते हैं। अभी अभी आपने बार बार देखा कि पैडिंग से बॉर्डर से इसकी हाइट बढ़ गई है और पैडिंग से भी विड्थ बढ़ गया है, हाइट बढ़ गया है। तो आप चाहते हो कि जितना भी हम बॉर्डर दें, जितना भी बॉर्डर दें और box-sizing इसके लिए यूज करते हैं। देखो जितना भी आप box-sizing और इसका बाय डिफॉल्ट वैल्यू होती है content, content hyphen box, content hyphen box, यानी कि जैसे पहले की तरह था वैसे ही काम करेगा, यानी कि हाइट विड्थ कम करना पड़ेगा। लेकिन आप चाहते हो कि पैडिंग और बॉर्डर हम अप्लाई करें और हाइट विड्थ में कोई चेंजेस ना हो, हाइट विड्थ ना बढ़े, है ना। यानी कि उस बॉक्स का हाइट हम कितना भी पैडिंग दे लें, कितना भी हम बॉर्डर दे लें, उसका हाइट कितना हो, चार सौ ही हो, यानी कि जो आपका पैडिंग और बॉर्डर से उसकी हाइट विड्थ इंक्रीज ना हो, तो उसके लिए बाय डिफॉल्ट तो वैल्यू होती है कंटेंट बॉक्स, लेकिन आप चाहते हो कि हाइट विड्थ ना बढ़े तो उसके लिए आपको देना पड़ेगा उसकी वैल्यू बॉर्डर हाइफन बॉक्स। क्या देना पड़ेगा? Border hyphen box, border box देना पड़ेगा। अब देखो इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट कितनी है, मैंने हटाया, चलो मैं फिर से बॉर्डर बॉक्स हटाया और पैडिंग भी हटाया। अभी देखो हाइट कितनी है, आप देखो हाइट कुछ इस टाइप का आ रहा है, आ रहा है ना। अब इसमें पैडिंग देता हूं, पैडिंग देता हूं, पैडिंग दिया, पैडिंग दिया हंड्रेड पिक्सल का, फिफ्टी फिफ्टी पिक्सल का पैडिंग दे दिया, बॉर्डर दे लिया, बॉर्डर दे लिया हमने ट्वेंटी पिक्सल का, twenty pixel solid yellow, twenty pixel solid yellow, तो फिर से इसकी हाइट विड्थ बढ़ेगी। लेकिन हम हाइट विड्थ नहीं बढ़ाना चाहते, उतने में ही उतनी ही हाइट विड्थ में बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए लिखोगे, यूज करोगे box-sizing प्रॉपर्टी, और बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू क्या होती है, कंटेंट हाइफन बॉक्स हमें यूज करना है। कंटेंट बॉक्स में क्या होगा कि हाइट विड्थ कम करना पड़ेगा, और बॉर्डर बॉक्स यूज कर लोगे तो हाइट विड्थ में कोई चेंजेस आपको नहीं आने वाले हैं। इसकी हाइट है चार सौ पिक्सल, विड्थ है चार सौ पिक्सल, सेम वैसा ही रहेगा। देखो रन करा लेते हैं और देखो उतनी ही हाइट है ना। तो अब इससे आपको लूडो जो आपको बनाने के लिए, सॉरी लूडो अभी बनाने के लिए दूंगा, अभी जो चेस बोर्ड बनाने के लिए दिया गया था, जो आपको चेस बोर्ड बनाने के लिए दिया गया था, अब उसको और इजी तरीके से बना सकते हो। आप पैडिंग देना है, आपको पैडिंग देना है, आपको अब बॉर्डर दोगे उसमें तो आपको हाइट विड्थ बार बार आपने क्या किया होगा, हाइट विड्थ को कम किया होगा, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए होंगे। क्यों आया था कि नहीं, बार बार आपने हाइट विड्थ को कम किया था। जब बॉर्डर देते थे डिवीजन नीचे ब्रेक होके आ जाता था, जाता होगा, पैडिंग देते होगे ब्रेक होके नीचे आ जा रहा होगा, तो वो प्रॉब्लम अब अब नहीं आने वाला है और इजी तरीके से आप कर सकते हो। लेकिन इस प्रॉपर्टी को मैंने पहले इसलिए नहीं बताया था कि अगर ये आप यूज कर लेते तो फिर आप मार्जिन पैडिंग के साथ box-sizing यूज करते और उस पर प्रैक्टिस नहीं करते।
है ना, बहुत बहुत प्रॉब्लम। तो अब अब देखो इसका यूज करोगे तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, तो है ना अच्छा ये, क्यों? चलो ठीक है, अब आते हैं, क्या हुआ मुझे है ना, इसमें पानी दे दिया, चेंज करके फिर पानी दे, ठीक है। हाँ तो अब हम लोग देखते हैं दूसरा, क्या मैसेज कर रहे हो सर? मैंने पहले बताया था। क्या पहले बताया था आपने? क्या पहले बताया था आपने? हम्म हेलो, हाँ जी हाँ जी हाँ जी। देखो पैडिंग में ई एम बता दीजिए, ई एम और आर ई एम दो पैरामीटर है। जैसे आपका क्या है, देखो मार्जिन भी रिपीट कर दीजिए प्लीज। मार्जिन देखो, मार्जिन में क्या है ना कि मार्जिन में आपको हाइट विड्थ का देखो प्रॉब्लम वो आएगा, तो मार्जिन में आपको, आप मार्जिन देते हो तो आपको हाइट विड्थ कम करना पड़ेगा। ये बॉक्स साइजिंग केवल पैडिंग और बॉर्डर पे अप्लाई होता है। मार्जिन को मैंने बताया था, आप वीडियो देख लेना। बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स, तो बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स इसलिए तो मैंने पहले नहीं बताया कि आपको, अगर मैं, आपने विवेक यूज किया था पहले ही यूज किए हो क्या Vivek? Box sizing border box अगर यूज किए हो तो मैं टास्क डिलीट करूंगा, आपको बॉक्स साइजिंग का यूज नहीं करके आपको टास्क बनाना था, मैंने इसलिए आपको नहीं बताया था, है ना। अगर अगर देखो, अगर आपने विवेक बॉक्स साइजिंग का यूज करके टास्क किया था तो वो आपको नहीं करना था, अभी केवल हाइट विड्थ माइनस करके करना था, ठीक है। देखो आर ई एम पैरामीटर में बता बता दूं आपको, तो आर ई एम एक पैरामीटर होता है, एक होता है ई एम। तो जैसे आप पिक्सल दे रहे हो ना, तो इसका पैरामीटर है। अगर आर ई एम क्या होता है, one R E M equal one R E M equal होता है sixteen pixel, one R E M equal sixteen pixel, और वन ई एम इक्वल होता है, वन ई एम इक्वल होता है twelve pixel, one E M equal होता है ट्वेल्व पिक्सल। तो आप उसके हिसाब से आप पैरामीटर दे सकते हो, यानी कि किसी भी डिवीजन की हाइट आपको जितना देना उतने से मल्टीप्लाई करके कर सकते हो। यानी कि वन आर ई एम इक्वल होता है सिक्सटीन पिक्सल और वन ई एम इक्वल होता है ट्वेल्व पिक्सल। तो आप पिक्सल में नहीं देना चाहते हो, आप parameter one R E M use कर सकते हो और वन ई एम यूज कर सकते हो, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है भाई, क्यों?
तो आप पैरामीटर आप पिक्सल ही यूज कर लीजिए, ऐसे बहुत सारे पैरामीटर होते हैं, सेंटीमीटर, परसेंटेज, तो बहुत सारा कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है। ओके बताओ। ओके चलो, क्या माइक ऑफ है सर? किसी का माइक ऑन है, प्लीज ऑफ कर करवा दीजिए। कौन माइक ऑन किया भाई?
है।
सुप्रिया म्यूट कर लो। काजल, एक मिनट मैं देखूं, यहाँ से मैं म्यूट कर लेता हूँ, यहाँ से म्यूट नहीं किया गया है, अच्छा चलो ठीक है, मैं सबको म्यूट कर दिया। हम्म तो बॉक्स-sizing समझ आया ना आपको? box-sizing, इसका एस एस ले लो। नेक्स्ट पेज पे आते हैं। डिस, डिस्प्ले और जस्टिफाई, जस्टिफाई तो मैंने बताया था, जस्टिफाई डिस्प्ले और जस्टिफाई, डिस्प्ले भी बताता हूं अभी मेन्यू बनाने बत, बता रहा हूं तो बताऊंगा आपको। डिस्प्ले और जस्टिफाई बताइए, ठीक है मैं बता रहा हूँ। हम्म एस एस ले लिया, इस CSS का box-sizing का एस एस ले लो, या तो पूरे का लेना है जल्दी से ले लो, one to sixteen, line number one to sixteen और फिर लास्ट। नेक्स्ट पेज पे आते हैं अब। एच पी पी सी, ये एच पी पी सी क्या नाम है आपका? एच पी पी सी बताओ। यूजर आईडी से अगर नहीं करते हो ना, नहीं क्लास ज्वाइन करते हो तो आपका अटेंडेंस लगता नहीं है। एच पी पी सी हम नहीं आ, समझ पाते हैं कि एच पी पी सी कौन है, तो आप लोग यूजर आईडी से ही एंटर करके क्लास ज्वाइन किया करिए, नहीं तो फिर बाद में अटेंडेंस में प्रॉब्लम आएगा। एच पी पी सी क्या नाम है बताओ, बताओ। एच पी पी सी नहीं बताओगे? हम्म एस एस लेना है किस पेज का भाई? एस एस लेना है सेवनटीन के आगे। ओके रुको, मैं अब इसको सेव कर लूं पहले। Demo fifty five dot H T M L save कर लिया। इसमें आपको एस एस लेना है सेवनटीन के आगे, यहाँ से ये है, एस एस ले लो। कविता चौधरी, तो कविता यूजर आईडी एंटर किया करो क्लास ज्वाइन करने के लिए। सर ग्रुप में मिल जाएगा एस एस?
क्यों एसेस ले लिया करो ना, ग्रुप में भेजेंगे सब लोग डिस्टर्ब होंगे, बहुत सारा इमेज जाएगा तो। ठीक है, चलो नेक्स्ट पेज पे आते हैं। ले लिया सर, नेक्स्ट पेज पे आते हैं। अब हम लोग को देखना है मेन्यू बनाना। क्या बनाना देखना है? मेन्यू बनाना है। एच टी एम एल में आपको एच टी एम एल का यूज करके मेन्यू बनाना देखना है। वेबसाइट में मेन्यू देखा होगा तो सबसे मेन्यू, एक मिनट चार्ज में इसको प्लग कर लूं, चार्जिंग प्लग। अच्छा हाँ, पचपन वाला डेमो तो सेव किया हमने, सही कह रहे हो। चलो यहाँ पे आते हैं, हाँ यहाँ पे आते हैं। अब हमको बनाना है मेन्यू। मेन्यू बनाने के लिए कौन से आपको लिस्ट टैग का हम लोग लिस्ट यूज करेंगे। एच टी एम एल में लिस्ट कितने आपको बताया था मैंने, एच टी एम एल में लिस्ट कितने बताए थे आपको? एच टी एम एल में लिस्ट बताया था तीन। कौन कौन से लिस्ट, कौन कौन से लिस्ट बताया था? अनऑर्डर लिस्ट और ऑर्डर्ड लिस्ट, अनऑर्डर लिस्ट और डिस्क्रिप्शन या डेफिनेशन लिस्ट, डिस्क्रिप्शन या डेफिनेशन लिस्ट। तो चलो हम लोग आते हैं और मेन्यू बनाते हैं। हम लोग यू एल टैग का यूज करेंगे या ओ एल टैग का यूज करेंगे मेन्यूज को बनाने के लिए। तो एक हमने डिवीजन बनाया, मेन्यू आपने देखा है ना, मेन्यू तो आपने देखा है, हालांकि हमको मेन्यू पे बहुत फोकस नहीं होना है, है ना, क्योंकि मेन्यू तो हम लोग इसका यूज नहीं करेंगे, ये वाला मेन्यू यूज नहीं करेंगे। हम लोग आगे देखेंगे बूटस्ट्रैप या टेलविंड CSS आपको बताऊंगा मैं, या बूटस्ट्रैप बताऊंगा। बूटस्ट्रैप में भी सबसे लेटेस्ट बूटस्ट्रैप फाइव आया है, वो मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो वहां पे आपको मेन्यू का कोड, वहां पे कस्टमाइजेबल चीजें होती हैं, आप आप वहां पे बनी बनाई चीजें होती हैं, उसको यूज करना होता है, उसको कस्टमाइज करने सीखना होता है। तो वहां पे बहुत सारे मेन्यू बनाने बना बनाया मिलता है, आपको यूज करना होता है। लेकिन थोड़ा सा हम लोग मेन्यू को कैसे बनाते हैं उसको देख लेते हैं। बाकी तो हमको ये मेन्यू यूज नहीं करना है, हम लोग को बूटस्ट्रैप का मेन्यू यूज करना है आगे। तो एक हमने आईडी दिया, एक डिवीजन बनाया मेन्यू नाम का, ठीक है, एक डिवीजन बनाया जिसकी आईडी कर दी मेन्यू। अब चलो इसका CSS देते हैं। इसका मेन्यू आपने देखा है, देखो वेबसाइट है ये, ये वेबसाइट है, ये वेबसाइट है, मैंने ओपन किया Techpile dot in, Techpile L K O है ना, Techpile L K O dot in run कराया।
और देखो H T M L में बहुत सारी चीजें हैं, ऐसा नहीं है H T M L में बहुत सारी, अगर केवल H T M L में पढ़ाते जाऊं तो आपको कम से कम डेढ़ से दो महीने H T M L पढ़ते रह जाओगे। तो केवल H T M L ही तो नहीं पढ़ना है ना, बहुत सारी चीजें आपको पढ़ना है। H T M L बहुत छोटी चीज नहीं है, इसमें भी बहुत सारे बहुत सारे C S S three की प्रॉपर्टी, H T M L के बहुत सारे टैग, तो केवल आपको H T M L थोड़ी पढ़ना है। अब हम लोग इसको जल्दी से कंप्लीट करेंगे, बहुत सारे लैंग्वेजेस पढ़ने हैं ना, तो उसके लिए हम लोग apprenticeship का जो प्रोग्राम होता होता है उसमें बहुत चीजें डिटेल्स में कराते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको जो इम्पोर्टेंट है, जिसका यूज ज्यादा होता है, उसका हम आपको एक एक चीजें बताते हैं। और बहुत डिटेल्स में आपको पढ़ना है तो आप apprenticeship आगे करना होगा तो कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे आपको टाइम भी कम है और इतने सारे लैंग्वेजेस पढ़ने हैं, तो जो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, जो सबसे ज्यादा यूज होने वाले वाली है, उसी टाइप टॉपिक को हम आपको बताते हैं, है ना। तो यहाँ पे मेन्यू देखते देख रहे हो, यहाँ पे मेन्यू देख रहे हो, इस पे होम पे क्लिक किया, किसी पेज पे रीडायरेक्ट हो, हो गए। यहाँ पे प्रोडक्ट पे क्लिक किया, प्रोडक्ट वाले पेज पे आ गए। कॉन्टेक्ट पे क्लिक किया, कॉन्टेक्ट वाले पेज पे आ गए, है ना। फीडबैक पे क्लिक किया तो ऐसे मोडाल बॉक्स ओपन हो गया। तो ऐसा मोडाल भी आपको मैं जावा स्क्रिप्ट बताऊंगा तो बनाने बताऊंगा जावा स्क्रिप्ट जेक्वेरी का यूज करके, है ना। क्या मैसेज कर रहे हो मैं एक बार देखूं। हाँ, apprenticeship में क्या होता है सर? चलो apprenticeship के बारे में आपको अभी जानने की जरूरत नहीं है। वो apprenticeship सिक्स मंथ की ट्रेनिंग होती है, offline, hundred percent job oriented training होता है। जब तक स्टूडेंट की जॉब नहीं लग जाती तब तक पढ़ाते हैं हम लोग। और हर साल का हमारा रिकॉर्ड रहा है कि हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट हो जाता है, यानी जितने बच्चे ट्रेनिंग करते हैं सबका एक एक बच्चों का जॉब लग जाता है। पिछले बार भी अभी किया था लॉकडाउन से पहले, सभी बच्चों की जॉब लग गई है। हम्म होम वाले पे लोगो कैसे लगाएंगे ये ना, इसके बगल में आइकन्स लगाने के लिए आपको मैं बताऊंगा फाफा आइकन, फॉन्ट ऑसम आइकन लगाने हैं। जब बूटस्ट्रैप बताऊंगा तो टेक्स्ट के बगल में आइकन्स लगाना, ये आइकन्स कैसे लगाओगे? अभी तो आप इमेज लगा सकते हो, लेकिन इसके बगल में आइकन्स लगाने के लिए आप फाफा यानी कि फॉन्ट ऑसम का की लाइब्रेरी को लिंक करना पड़ता है, उसको लगाना पड़ता है। तो ये आगे चीजें आपको मैं बताऊंगा बूटस्ट्रैप में, है ना। तो चलो ये मेन्यू बनाना है तो ये मेन्यू फॉन्ट ऑसम का यूज करते हैं। हाँ, फॉन्ट ऑसम फाफा आइकन का यूज करते हैं, ठीक है। तो ये देखो, ये आपको क्या करना है कि टेक्स्ट को पहले तो हमको टेक्स्ट बनाना है, तो पहले हमने बनाया, पहले इसको मेन्यू के लिए अभी सिंपल सबसे कम कोड का यूज करके हम लोग मेन्यू बनाएंगे, है ना। तो देखो स्टाइल यूज किया, स्टाइल यूज किया और हैश मेन्यू दिया। पहले हमने एक हैश मेन्यू दिया हमने, और फिर से दो दो बार रिपीट कर दूंगा, पहले एक बार में समझने की कोशिश करो आप। हमने दिया इसकी हाइट, इस मेन्यू की कुछ हाइट दिया हमने, मान लो इसकी हाइट कर दी फिफ्टी पिक्सल और विड्थ कर दिया मान लो वन थाउजेंड पिक्सल। इसका बैकग्राउंड कुछ देना है, बैकग्राउंड हमने दे दिया, है ना। बैकग्राउंड दे दिया, बैकग्राउंड दे दिया, बैकग्राउंड ना देके चलो या तो बैकग्राउंड दे ही लेते हैं। बैकग्राउंड हमने दे दिया मान लो ब्लैक कलर, मेन्यू का जो बैकग्राउंड दिया ब्लैक कलर दिया, ऐसा देखो ऐसा ये आएगा demo fifty five dot H T M L, है ना। Width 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 one thousand pixel, one thousand pixel दे दिया। तो ऐसा मेन्यू आया है और मेन्यू ऐसा मतलब ऐसा बॉक्स बन गया। इसके अंदर मेन्यूज बनाने हैं हमको, इसके अंदर मेन्यू बनाने हैं। थोड़ा सा हम इसका बॉर्डर रेडियस भी सेट कर देते हैं, तो border hyphen radius, border radius कर दिया फोर पिक्सल का, चारों चारों तरफ से बॉर्डर रेडियस देना है, है ना, फोर पिक्सल का बॉर्डर रेडियस देना है। चलो रन कराते हैं। अब इसके अंदर इसके अंदर देखो, इसके अंदर या तो कलर मैं चेंज कर लेता हूँ थोड़ा सा, क्योंकि अभी टेक्स्ट लिखेंगे तो दिखेगा नहीं, पहले आपको दिखे, तो मैंने अभी नेवी कर लिया, ठीक है, या कुछ लाइट कलर कर लेते हैं, स्काई ब्लू, स्काई ब्लू, ठीक है। अब हम लोग हम लोग मेन्यू बनाने के लिए लिस्ट का यूज करेंगे। ऐसा डिवीजन तो बन के आ गया, अब इसी के अंदर मेन्यू बनाना है, तो यहाँ पे हम लोग लिस्ट का यूज करेंगे। हमने यूज किया यूएल टैग का, यूएल टैग का यूज किया और यहाँ पे लिस्ट आइटम बनाया, लिस्ट आइटम बनाया और हमने यहाँ पे लिख दिया होम, होम कर दिया, अबाउट कर दिया। दो अभी ऑप्शन दिए हैं हमने, दो ऑप्शन दिए, होम, होम और अबाउट अस, होम और अबाउट अस, होम और अबाउट अस, दो ऑप्शन दिए, दो ऑप्शन दिए, रन कराया, देखो ऐसा टेक्स्ट लिख के आ रहा है। लेकिन ये टेक्स्ट क्या है, प्लेन टेक्स्ट है कि हाइपर टेक्स्ट है, बताओ? ये प्लेन टेक्स्ट है कि हाइपर टेक्स्ट है? इस पे क्लिक करने पे क्या कोई पेज ओपन होगा? नहीं होगा। हमें इस टेक्स्ट को हाइपर टेक्स्ट बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, आप बताओ क्या करना पड़ेगा, कौन से टैग का यूज करना पड़ेगा? मैंने बताया है कौन सा tag, anchor tag. Anchor tag मैंने बताया है आपको डिटेल्स में, बहुत सारे तरीके बताए हैं एंकर टैग के और बहुत सारे एट्रीब्यूट बताए हैं, बताया ना। तो एंकर टैग का यूज करेंगे और हमने यहाँ पे देखो टेक्स्ट को, टेक्स्ट का भी हाइपरलिंक बना सकते हो और एल आई का भी हाइपरलिंक बना सकते हो। तो टेक्स्ट का केवल हाइपरलिंक बनाओगे तो स्पेशली केवल और केवल टेक्स्ट पे क्लिक करोगे तभी किसी दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट होगे। लेकिन अगर पूरे यूएल का बना दोगे, जैसे ये है, अब यूएल पे अगर टेक्स्ट का केवल हाइपरलिंक बनाओगे तो स्पेशली जाके आपको टेक्स्ट पे ही क्लिक करना पड़ेगा तभी आपका पेज ओपन होगा। लेकिन अगर यूएल को करोगे तो इसके बाहर, टेक्स्ट के बाहर जितने जहां तक यूएल की हाइट विड्थ रहेगी पूरे यूएल पे कहीं पे भी क्लिक करोगे और पेज पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। समझ आया? यानी कि यूएल को हम बनाएं कि टेक्स्ट को बनाएं। अगर आप यहाँ पे टेक्स्ट को केवल हाइपरलिंक बनाओगे तो स्पेशली आपको टेक्स्ट पे ही जाके क्लिक करना पड़ेगा। अगर यूएल को हाइपरलिंक बनाओगे तो यूएल की जितनी हाइट विड्थ होगी उसके उस पूरे यूएल पे ही क्लिक करने पे आज पे आप पेज पे रीडायरेक्ट हो जाओगे। तो हम लोग क्या कर लेते हैं, हम लोग हम भी हम क्या यहाँ पे क्या कर लेते हैं, एंकर टैग किसको, एंकर टैग के अंदर ही हमने इसको रखा, हमने रखा ए क्या आ गया अभी ना बैटरी चार्ज, ठीक है। और एंकर टैग की क्लोजिंग यानी कि एल आई को एल आई को हमने पूरे एल आई को ही रख लिया है एंकर टैग के अंदर। अब कौन सा पेज ओपन करना है, मान लो मुझे पेज ओपन करना है डेमो चौवन, जो उसी के पास में एक इमेज रखा, एक और पेज यानी कि सेम लोकेशन पे जहां पे डेमो पचपन रखा गया है वहीं पे डेमो चौवन डॉट एच टी एम एल भी रखा गया है, तो उसी को ओपन करना है। तो किसी सेम लोकेशन पे है तो मैंने लिख दिया demo forty four dot H T M L. आपको जो भी पेज ओपन करना है आप करते रहना। अभी मैंने किया है demo forty four dot H T M L. अब ये बताओ कि जैसे ही आप इसके अंदर एंकर टैग का यूज करोगे तो इसमें कुछ टेक्स्ट में कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा, क्या मिलेगा बताओ? टेक्स्ट का कलर बाय डिफॉल्ट क्या हो जाता है एंकर टैग का, बताओ क्या हो जाता है? ब्लू हो जाता है। और क्या होगा, और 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 नीचे अंडरलाइन आ जाता है, और माउस कर्सर ले जाने पे उस पे जो एरो का होता है सिंबल वो हैंड का सिंबल बन के आता है। तो हमें क्या करना है, हमें देखो रन कराया, रन कराया, रन कराया, ये पेज देखो जूम करके दिखा रहा हूं। तो क्या हुआ, नीचे जैसे ही एंकर टैग आपने यूज किया, नीचे एंकर टैग का यानी कि अंडरलाइन आया, कलर ब्लू हो गया, और इस पे कर्सर ले जाने पे हैंड का सिंबल, ये नॉर्मल टेक्स्ट है तो देखो टाइपिंग का आइकन आ रहा है, लेकिन इस पे माउस ले जा रहे हो तो हैंड का सिंबल बन के आ रहा है। अब इस पे क्लिक करोगे किस पेज पे रिडायरेक्ट होगे, आपने किसको लिंक कराया था, डेमो चौवन को लिंक कराया था, क्लिक किया डेमो चौवन पे आ गए। अब हम बात करते हैं, ये तो ठीक है, तो जितने ऑप्शंस होंगे सबको तो हमको हाइपर लिंक करना पड़ेगा। मेन्यू में जितने ऑप्शन होते हैं सबको, सब पे क्लिक क्लिक करने पे किसी न किसी पेज पे रिडायरेक्ट होना है आपको। तो मैंने कुछ ऑप्शंस बना लिए। अभी अभी मैंने और सभी मेन्यू में हमने क्या कर लिया, हैश पास कर लिया। अब हैश पास करने से क्या होता है, अभी कोई पेज मान लो लिंक नहीं कराना है तो हैश पास कर दिया। हैश पास करने से ये क्या करता है, करेंट पेज को कॉल करता है, यानी कि करेंट पेज पे ही रहेगा, किसी दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट नहीं होगा। आप जब पेज बना लोगे तो इसके अंदर लिंक कर दोगे। ये ऑप्शंस हमने बनाए और यहाँ पे लिख दिया नाम अबाउट अस, अबाउट अस हमने कर दिया यहाँ पे रजिस्टर, रजिस्टर, ठीक है। रजिस्टर के बाद कर दिया contact us, contact us, services और लॉगिन, ऐसे कुछ हमने ऑप्शंस बनाए और कर दिया लॉगिन, लॉगिन किया, सर्विसेज और लॉगिन, पेज को रन कराया, कुछ ऐसा आया, ये ऑप्शन इस इतने आ गए। अब देखो, अब मेन्यू में मैं इसको बहुत ज्यादा जूम किया हूं तो सर हैश की जगह पे कोई दूसरा सिंबल यूज नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते भाई, ठीक है। इसी पेज को कॉल कर लो, इसी पेज को कॉल कर लो, इसी पेज पे रहना है तो इसी पेज का पाथ पास कर लो तो भी उसी पेज पे रहोगे, है ना। तो इसको मैं जूम आउट करता हूं, यहाँ पे आए। अब देखो, अब देखो यहाँ पे, अब ये मेन्यू में क्या आ रहा है, ये बुलेट्स आ रहे हैं। ये बुलेट किसके वजह से आ रहा है आप बताओ? ये बुलेट जो आ रहा है मेन्यू में, जो बुलेट्स आ रहा है ये किसके वजह से आ रहा है? ये कौन सा टैग आपने यूज किया था तो बुलेट्स आया था? यूएल टैग के वजह से बुलेट्स आ रहा है। तो यूएल टैग की वजह से बुलेट्स आ रहा है, बुलेट्स को रिमूव करना है तो हमें किस टैग को CSS देना पड़ेगा? हमें एक तरीका आपको पता है बुलेट्स के टाइप को चेंज करने के लिए, मैंने बताया टाइप एट्रीब्यूट, वैसे भी हटा हटा सकते हो, यहाँ पे मैंने बताया है, लेकिन हमें CSS से हटाना है। टाइप सर्किल बाय डिफॉल्ट क्या होती है, डिस्क होती है, सर्किल पास कर सकते हो, सर्किल में आएगा, स्क्वायर पास कर सकते हो, स्क्वायर में आएगा, और बुलेट को रखना नहीं है तो नन पास कर सकते हो। तो नन यानी कि नन कर दिया, बुलेट हट जाएगा। लेकिन हमें CSS से इसके टाइप को चेंज करना है या तो बुलेट को हटाना है। तो देखो उसके लिए हम प्रॉपर्टी यूज करते हैं लिस्ट स्टाइल टाइप या तो लिस्ट स्टाइल। अब आपको आप बात करो तो यहाँ पे क्या है, यूएल टैग को CSS देना है। मैंने यूएल टैग को यहाँ पे CSS को यूएल टैग को सेलेक्ट किया, यूएल टैग को सेलेक्ट तो कर लिया। अब ये बताओ कि हमने लिस्ट स्टाइल कौन सी प्रॉपर्टी है होती है, लिस्ट स्टाइल हाइफन टाइप या तो केवल लिस्ट स्टाइल। और क्या कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू क्या होती है, जो काम आप टाइप एट्रीब्यूट से करते हो वही आप यहाँ पे लिस्ट स्टाइल से वही सारी सारा काम कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट प्रॉपर्टी क्या होता है, डिस्क होता है। और और क्या कर सकते हैं, सर्कल करना है तो सर्कल पास कर सकते हैं, सर्कल में आ गया, देखो बुलेट सर्कल में आ गया। स्क्वायर में करना है तो स्क्वायर कर सकते हैं, स्क्वायर, और रखना ही नहीं है तो क्या पास कर दोगे, नन पास कर दोगे। तो हमने कर दिया नन, नन कर दिया, नन कर दिया, और देखो रन कराया, ये बुलेट हट गया। ये तो ठीक है, बुलेट हटा लिया आपने। अब देखो, अब हमें अब प्रॉब्लम इसमें क्या है, प्रॉब्लम ये है कि आपने टैग सेलेक्टर का यूज किया है।
टैग सेलेक्टर का यूज किया है तो इस पेज के अंदर, इस पेज के अंदर जितने भी यूएल टैग आएंगे सबका बुलेट हट जाएगा कि नहीं हट जाएगा? क्यों बताओ, सबका बुलेट हट जाएगा कि नहीं हट जाएगा? रिप्लाई करो आप, हट जाएगा। तो हमें क्या करना है, हम क्या करेंगे, या तो हम चाहते हैं किसी पर्टिकुलर इसी यूएल का हमको स्टाइल देना है तो क्या करना पड़ेगा, आपके पास एक तरीका पता है, या तो क्या कर सकते हो बताओ, क्या करना पड़ेगा, पर्टिकुलर इसी आपको इसी यूएल को CSS देना है तो आईडी से यूज कर सकते हो, या तो क्लास डिफाइन करके कर सकते हो, या तो एक दूसरा तरीका बता रहे हैं आपको, कंपाउंड सिलेक्टर। क्या बता रहे हैं? Compound selector. यानी कि कंपाउंड सेलेक्टर में क्या होगा कि यानी कि हमें यूएल टैग को तो CSS देना है, लेकिन कौन से यूएल टैग को CSS देना है, यानी कि लिखेंगे हैश मेन्यू स्पेस यूएल। अब क्या मतलब है इसका भाई, मेन्यू क्या है, यानी कि डॉलर आप, यानी कि डॉलर सॉरी डॉलर डॉलर नहीं, यहाँ पे आप करोगे सेलेक्टर, सेलेक्टर स्पेस, आप जो भी सेलेक्टर स्पेस सेलेक्टर स्पेस यानी कि जो जिसके अंदर होगा वो स्टेप फॉलो करता जाएगा। आप ये मेन्यू क्या है, आईडी है, ये मेन्यू एक आईडी है इसलिए हैश सिंबल हुआ। अगर ये क्लास होता तो आप क्या यूज करते, डॉट सिंबल। अगर टैग होता तो टैग का नाम लिख लेते। तो देखो अब ये इसका मतलब ये है कि मेन्यू आईडी के अंदर, मेन्यू आईडी यानी कि हैश है तो आईडी है, मेन्यू आईडी के अंदर जो यूएल है उसी पे अप्लाई होगा, सब पे अप्लाई नहीं होगा, है ना। अगर मैं बात करूं, अगर मान मान लो इसी यूएल को मैं एक कॉपी कर लिया, इसी यूएल को मैंने कॉपी कर लिया तो और इस डिवीजन के बाहर, इस डिवीजन के बाहर मैंने पेस्ट कर लिया। ये बताओ, आप बताओ कि दोनों दो यूएल टैग इसके अंदर यूज किए गए, एक पहला ये टैग है जो कि मेन्यू डिवीजन के अंदर है, है ना, मेन्यू डिवीजन के अंदर एक यूएल यूज किया गया है, और एक मेन्यू यानी कि जिसकी आईडी मेन्यू है उसके बाहर एक यूएल का यूज किया गया है। अब ये बताओ कि दोनों का दोनों का बुलेट हट जाएगा ना कि नहीं हटेगा, बताओ। नहीं हटा। क्यों नहीं हटा? क्योंकि आपने जो यूएल को सेलेक्ट किया है, यूएल को जो सेलेक्ट किया है वो किसको सेलेक्ट किया है आपने, आपने मेन्यू डिवीजन के अंदर का यूएल को सेलेक्ट किया है, तो मैंने इसको हटाया। तो ये समझ आया, ये समझ आया आपको, मैंने इसको हटाया। अब देखो ये तो आ गया, यानी कि कंपाउंड सेलेक्टर ऐसे आपने यूज किया। अब हमें क्या करना है कि एल आई जो लिस्ट आइटम, ये एक एल आई के अंदर लिखा गया है, ये होम एक लिस्ट आइटम है, एक अबाउट अस एक लिस्ट आइटम है, एक कॉन्टेक्ट अस लिस्ट आइटम है, एक सर्विसेज लिस्ट आइटम है, एक लॉगिन लिस्ट आइटम है, है ना। तो ये ये लिस्ट आइटम जो है, अब इसके स्टाइल को चेंज करना है, यानी कि इसके स्टाइल को, इसका बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हैं, इस लिस्ट आइटम के बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हैं, इस लिस्ट आइटम के बैकग्राउंड कलर को चेंज करना चाहते हैं। तो देखो अब हमें किसको सेलेक्ट करना पड़ेगा, एल आई को सेलेक्ट करना पड़ेगा, यानी कि लिस्ट आइटम के स्टाइल को चेंज करना है, इस लिस्ट आइटम के स्टाइल को चेंज करना है तो क्या किसको सेलेक्ट करोगे, एल आई को। लेकिन इससे फिर से क्या होगा, कि सभी एल आई सेलेक्ट हो जाएंगे। क्यों? सभी एल आई सेलेक्ट होगा कि नहीं? यानी कि एल आई एक टैग है, टैग सेलेक्टर का यूज करोगे तो जितने भी इस टैग इस पेज के अंदर टैग आएंगे सभी सेलेक्ट हो जाएंगे। तो हमें क्या करना है, उसी एल आई को सेलेक्ट करना है, उसी एल आई को सेलेक्ट करना है जो मेन्यू डिवीजन के अंदर है। आप यू एल को भी फॉलो कर सकते हो, स्पेस यू एल भी कर सकते हो। तो हमने हैश मेन्यू स्पेस एल आई किया, यानी कि मेन्यू डिवीजन के अंदर जो एल आई है अब वही एल आई सेलेक्ट होगा। इसके बैकग्राउंड कलर को देना है। चलो मैंने बॉर्डर लगाया, इस एल आई पे हमने कुछ बॉर्डर लगा दिया, बॉर्डर लगा दिया one pixel solid black, one pixel solid black. तो देखो, और बैकग्राउंड कलर भी कुछ दे दिया मैंने, बैकग्राउंड दे दिया, मान लो ऑरेंज दे दिया, अभी कलर मैं हटा भी दूंगा, ऑरेंज दे दिया। देखो अब ये आप बताओ कि एल आई कैसा एलिमेंट है, ब्लॉक लेवल एलिमेंट है कि इनलाइन लेवल एलिमेंट है? बताओ, L I block level element है कि इनलाइन लेवल एलिमेंट है? सभी लोग रिप्लाई करो। क्या कह रहे हो? सॉरी सर मैं जा रहा हूँ, वीडियो पैनल पे अपलोड कर दीजिए। कौन है भाई? एक मिनट, एक मैसेज ऊपर चला जाता है ना एक्चुअली। कौन हो आप, थोड़ा सा मैं देख लूं भाई, मैसेज पूरा मैं रीड नहीं कर पाता तब तक। उमेश, क्या दिक्कत है उमेश, कहाँ जा रहे हो तुम? आज का वीडियो मैं अपलोड नहीं करूंगा, ठीक है। चलो अब तुम लोग क्लास ना ज्वाइन करो, अब देखो समझ आएगा तुम लोग को, ठीक है। हम्म अभी तो ऑनलाइन क्लास है ना, इसलिए अपनी मनमानी करते हो तुम लोग। ऑफलाइन में अगर आए रहते तो समझ आता तुम लोगों को। चार चार घंटे बैठा के पढ़ाते हैं और बच्चों आ, बच्चे पढ़ते हैं बैठ के। ऐसा नहीं होता है कि बीस में बीस से क्लास से निकल गए, ऐसा नहीं होता। जब तक मैं पढ़ाऊं, चाहे दस घंटे पढ़ाऊं, आपको बैठ के पढ़ना पड़ेगा। वो आप आप ऑफलाइन ट्रेनिंग करने आते तो मेरा चलता है ना, तो ऑनलाइन है, मैं कुछ कर नहीं सकता। तो आप मीटिंग को लीव करो, आओ जाओ, क्लास ना करो। मैं आपको कल केवल कह सकता हूँ, है ना, कि ज्वाइन करो, आप नहीं सीख पाओगे, केवल कह सकता हूँ, अभी कुछ कर नहीं सकता, है ना। लेकिन ऑफलाइन यही क्लासेस चलती तो आप देखते, आप इंटरेस्ट के साथ पढ़ते भी और मैं पढ़ाता भी, है ना, ठीक है। हम्म क्या विवेक क्या कह रहे हो सर, आप पढ़ाइए। अच्छा क्या कह रहे हो? हम्म चलो ऑरेंज किया और हम्म तो देखो ये ब्लॉक लेवल एलिमेंट है। क्यों क्यों ब्लॉक लेवल एलिमेंट है? क्योंकि इसका बाय डिफॉल्ट क्या है, बाय डिफॉल्ट ये वेट टोटल लेके आ रहा है और ब्रेक के साथ शो हो रहा है, तो ये ब्लॉक लेवल एलिमेंट है। चलो मैंने इसका क्या किया, विड्थ थोड़ा कम कर लिया, विड्थ जो हंड्रेड परसेंट आ रहा है विड्थ हमने कर लिया मान लो हंड्रेड पिक्सल, हंड्रेड पिक्सल कर लिया और कुछ हाइट भी डिफाइन कर लेते हैं। हाइट कर लिया फोर्टी फाइव पिक्सल, इस एल आई का हाइट कर लिया फोर्टी फाइव पिक्सल। देखो ऐसा आया, ऐसा आया। टेक्स्ट को सेंटर में करना है, टेक्स्ट को क्या करना है, सेंटर में, हॉरिजॉन्टली सेंटर में करना है। या तो इसकी हाइट मैं और कम कर ले रहा हूं, एल आई की हाइट मैं और कम कर ले रहा हूं, फोर्टी पिक्सल कर लिया, फोर्टी पिक्सल कर लिया और थोड़ा छोटा हो गया। इसके टेक्स्ट को हॉरिजॉन्टली सेंटर में लाना है तो क्या कर लोगे, टेक्स्ट हाइफन अलाइन यूज कर लोगे, टेक्स्ट अलाइन सेंटर यूज कर लोगे तो सेंटर, सेंटर यूज कर लोगे तो हर अलाइनमेंट सेंटर हो गया इसका। अब बताओ सिंगल लाइन है, सिंगल लाइन है, टॉप से सेंटर में लाना है तो आप क्या यूज कर सकते हो, या तो पैडिंग यूज कर सकते हो या तो और क्या यूज कर सकते हो आप बताओ, या तो और क्या यूज कर सकते हो, लाइन हाइट। तो यहाँ पे हमने यूज करा line height, line height, line height use कर लिया। कितनी हाइट, लाइन हाइट पास करेंगे, फोर्टी पिक्सल, फोर्टी पिक्सल। और देखो यहाँ पे कुछ ऐसा आया, ये टेक्स्ट सेंटर में आ गया। अब आप देखो जो ये मेन्यू है, जो ये लिस्ट आइटम है, ये by default block level element है, नीचे आ रहा है। विड्थ थोड़ा सा और बढ़ा देते हैं, ब्लॉक लेवल एलिमेंट है, नीचे आ रहा है, विड्थ मैं इसका वन टेन कर देता हूं। ब्लॉक लेवल एलिमेंट है, नीचे आ रहा है, है ना। इसको क्या करना है, करना है इनलाइन लेवल एलिमेंट बनाना है। तो देखो डिस्प्ले प्रॉपर्टी होती है, डिस्प्ले इनलाइन कर सकते हो, डिस्प्ले इनलाइन कर सकते हो, डिस्प्ले इनलाइन कर सकते हो एक ही लाइन में दिखाने के लिए। या तो आप क्या यूज कर सकते हो, फ्लोट प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हो, या तो डिस्प्ले इनलाइन कर सकते हो या तो फ्लोट प्रॉपर्टी का यूज करते हो। तो देखो आप फ्लोट के लिए हैबिचुअल हो तो हम लोग फ्लोट ही यूज करते हैं। तो हम लोग क्या कर लेते हैं, फ्लोट और लेफ्ट, है ना, फ्लोट लेफ्ट। और इनलाइन ब्लॉक करोगे, देखो अभी देखे थे कि हाइट कम हो गया था, इनलाइन किया तो हाइट कम हो गया था। और आप हाइट विड्थ डिफाइन करने के लिए इनलाइन ब्लॉक करोगे तो जितना हाइट विड्थ डिफाइन किए रहोगे उतनी हाइट विड्थ लेगा, है ना। तो देखो इस इस टाइप का, तो आप इनलाइन ब्लॉक यूज कर सकते हो या तो इसको मैंने कमेंट किया और अभी फ्लोट लेफ्ट यूज कर लिया और देखो ये कुछ ऐसा आया, ऐसा आ गया है, ऐसा आ गया है। अब हमें क्या करना है, अब हमें यूज करना है इसके बाहर बाहर स्पेस देना है। मैं चलो इसके कलर को भी चेंज करना है, टेक्स्ट के कलर को चेंज करना है, तो कलर प्रॉपर्टी यूज किया, कलर कलर कर लिया व्हाइट, कलर कर लिया व्हाइट, इसके बाहर सॉरी कलर है ना, कलर और कलर कर लिया व्हाइट, कुछ ऐसा टेक्स्ट का कलर आ रहा है। अब इसके बाहर बाहर स्पेस छोड़ना है टॉप में, और पहले चलो हमें लेफ्ट में छोड़ना है। एक प्रॉपर्टी आप देखो इसको थोड़ा नीचे लाना है, तो आप क्या यूज कर सकते हो, मार्जिन का यूज कर सकते हो। तो मार्जिन का जब यूज करोगे तो देखो अभी मार्जिन यूज करोगे तो अप्लाई नहीं होगा, तो आपको एक प्रॉपर्टी इसलिए या तो आपको क्या करना पड़ेगा, जब मार्जिन अप्लाई नहीं होता तो आउटर पे आपको क्या करना पड़ता है, जब यहाँ पे आपको पहले क्या करना पड़ेगा, बॉर्डर डिफाइन करना पड़ेगा वन पिक्सल सॉलिड, क्योंकि मार्जिन के लिए किसी आउटर के अंदर डायरेक्ट चाइल्ड बनाओगे तो मार्जिन कहाँ से लेना है वो कंसीडर नहीं कर पाता है। तो आउटर पे आपने देखो टास्क भी बनाए होगे तो मार्जिन टॉप से नहीं ले रहा होगा, तो आपको क्या करना पड़ता है कि ब्लैक यानी कि अभी ऐसे आपको बॉर्डर डिफाइन करना पड़ेगा। अब इसके साथ मार्जिन अप्लाई होगा, या तो अभी मैं आपको transform प्रॉपर्टी भी बताऊंगा तो भी कर सकते हो। तो इसको टॉप में ले जाना है, टॉप में ले जाना है तो मार्जिन माइनस में वैल्यू दे सकते हो, है ना, मार्जिन माइनस में वैल्यू दे सकते हो, या तो transform translate का भी अभी मैं यूज करके आपको दिखाता हूं, बताता हूं। इसको टॉप में ले जाने के लिए या तो मार्जिन का यूज कर सकते हो या तो transform का यूज कर सकते हो। अभी मैं transform भी आपको बताऊंगा, transform में rotate करना और बहुत सारी प्रॉपर्टी बताऊंगा। तो इस एल आई को, इस एल आई को हमें ऊपर ले जाना है, तो हम लोग देखो यूज कर रहे हैं transform, क्या यूज करेंगे, transform और translate वैल्यू क्या यूज करते हैं, translate. इसके बहुत बहुत सारे वैल्यू यूज किए जाते हैं, अभी आपको बताऊंगा मैं। तो translate, translate किया और वाई एक्सिस, इसको क्या बोलते हैं, वाई एक्सिस, और इसको बोलते हैं एक्स एक्सिस। तो इसको वाई एक्सिस से आपको टॉप से नीचे लाना है तो पॉजिटिव वैल्यू दोगे। हमने क्या करना है कि मान लो translate करना है, कोई डिवीजन है उसके एक्चुअल पोजीशन से, किसी कोई भी बॉक्स है उसके एक्चुअल पोजीशन से आपको top bottom left right shift करना है, तो आप translate का यूज करते हो। तो लेफ्ट राइट शिफ्ट करने के लिए translate एक्स प्रॉपर्टी होता है और टॉप बॉटम शिफ्ट करने के लिए translate वाई प्रॉपर्टी होता है। तो अगर आपने किया हंड्रेड पिक्सल, हंड्रेड पिक्सल किया तो इससे क्या होगा कि अपने एक्चुअल पोजीशन से हंड्रेड पिक्सल नीचे आ जाएगा। किसको CSS दिया है, एल आई को दिया है, देखो नीचे आ गया। लेकिन हमें क्या करना है, ऊपर ले जाना है, तो हम ये वैल्यू निगेटिव दे सकते हैं क्या? तो निगेटिव दोगे तो देखो ये ऊपर चला जाएगा, कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, दिखेगा ही नहीं, इसके ऊपर चला गया। तो हमको निगेटिव वैल्यू थोड़ा कम करते हैं भाई, हमने कर लिया मान लो टेन पिक्सल, अभी हमने किया है निगेटिव वैल्यू दिया टेन पिक्सल, तो अपने एक्चुअल पोजीशन से थोड़ा सा ऊपर गया है, थोड़ा और ऊपर ले जाना है तो मैंने कर लिया मान लो इलेवन कर लिया, इलेवन करके देख लेते हैं तो ये थोड़ा टॉप में ऊपर गया। और थोड़ा सा ऊपर करना है, मैं इसको कर लेता हूं ट्वेल्व पिक्सल, तो ये ऊपर चला गया। या तो मार्जिन माइनस लेफ्ट भी, मार्जिन माइनस टॉप भी दे सकते हो, तो वो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये ऊपर चला गया। अब इसके बाहर बाहर स्पेस छोड़ना है, इसके यानी कि सभी एल आई के लेफ्ट में स्पेस छोड़ना है, यानी कि ये एल आई है एक, उसके इसके बीच में स्पेस छोड़ना है बाहर, ये एल आई है इसके बीच में यहाँ स्पेस छोड़ना है, ये एल आई है इसके बीच में यहाँ स्पेस छोड़ना है, ये एल आई है इसके बीच में यहाँ स्पेस छोड़ना है। तो एल आई के बाहर बाहर स्पेस छोड़ना है तो क्या यूज करोगे बताओ, क्या यूज करोगे आप? मार्जिन का यूज करोगे, करोगे ना। मार्जिन लेफ्ट यूज कर सकते हो, एक में मार्जिन लेफ्ट दे दोगे तो जितने भी एल आई है सब में यूज हो जाएगा। या तो मार्जिन राइट दे सकते हो, या तो दोनों साइड देना है तो एक साथ वैल्यू डिफाइन कर सकते हो। या तो हमने किया मार्जिन, मार्जिन हमें टॉप बॉटम से नहीं देना है, जीरो पिक्सल कर दिया अनिकेत, है ना। तो देखो जीरो पिक्सल और क्या कर दिया, और हमने कर दिया, यानी कि टॉप और बॉटम से क्या करना है, हमें टॉप बॉटम से नहीं देना है तो जीरो पिक्सल कर दिया, और लेफ्ट राइट से जितना पैडिंग देना है, मान लो टेन पिक्सल देना है तो टॉप बॉटम से जीरो पिक्सल और लेफ्ट राइट से टेन देना है, तो ऐसा दिया। तो देखो अब मेन्यू पे कुछ इस टाइप का CSS अप्लाई हुआ। रन कराते हैं, एक मिनट, देखो ऐसा आया। और भी स्पेस, मैं थोड़ा सा इसको जूम किया हूं, और भी स्पेस देना है तो और भी स्पेस मैं लेफ्ट राइट का बढ़ा देता हूं। इसको मैंने कर दिया, देख ट्वेंटी पिक्सल करके देख लेते हैं, ट्वेंटी पिक्सल। आपको सर मेरे में करने पे लेफ्ट की तरफ जा रहा है, क्या लेफ्ट की तरफ जा रहा है? तो आपने translate Y यूज नहीं किया होगा, एक्स यूज किया होगा, ठीक है ना अजित। देखो रन कराया, ऐसा आया, ठीक है। तो ऐसा मेन्यू, थोड़ा सा मैं इसको जूम करता हूं। अब इस पे जैसे इस पे बॉर्डर रेडियस है, इस पे बॉर्डर रेडियस है, वैसे हम इस पे भी बॉर्डर रेडियस दे सकते हैं, इस पे भी बॉर्डर रेडियस दे सकते हैं। चलो हमने जैसा भी मेन्यू बनाना है आप बना सकते हो। Border hyphen radius by border hyphen radius कर लिया, और आ, मान लो हमने दे दिया two pixel, three pixel, three pixel किया तो कुछ इस टाइप का आया। और देखो ये ऐसा, इस पे भी बॉर्डर रेडियस अप्लाई हो रहा है। जैसा मेन्यू बनाना चाहते हो आप बना सकते हो। चलो मैंने इसका कलर हटा दिया, हमने इसका कलर हटाया, कलर मैंने इसका हटा दिया, जो एल आई का कलर आ रहा था तो कुछ मेन्यू इस टाइप का आएगा। तो जैसा आपको स्टाइल देना है आप अपने हिसाब से देते रहिए। इसका बॉर्डर भी हटाना है तो बॉर्डर भी हटा सकते हो। चलो मैंने इसमें बॉर्डर दिया है भाई, बॉर्डर दिया है, बॉर्डर वन पिक्सल का दिया, इसको भी मैंने हटा दिया, तो कुछ इस टाइप का मेन्यू बनेगा। देखो इस टाइप का मेन्यू बना। इस पे अब माउस ले जाने पे, आप इस पे माउस ले जाने पे इसका कलर चेंज करना चाहते हो, सभी एल आई पे माउस ले जाने पे कलर चेंज करना चाहते हो, सभी एल आई पे माउस ले जाने पे कलर चेंज करना चाहते हो, तो क्या कर सकते हो, hash menu space L I colon H over, H over कर लिया, और उसके बाद बैकग्राउंड कलर, सॉरी यहाँ पे नहीं, बैकग्राउंड कलर देना है तो बैकग्राउंड दे दिया, बैकग्राउंड जो भी कलर देना है मैंने कर लिया ब्लैक तो ब्लैक कर लिया, और कलर को करना है व्हाइट तो कलर व्हाइट कर लिया। इसको स्लोली अप्लाई करना है तो ट्रांजिशन यूज कर लिया, ट्रांजिशन यूज कर लिया, ऑल लीनियर या इजी जो भी आपको यूज करना है, इजी वन सेकेंड कर लिया, तो सब पे एक सेकेंड में अप्लाई होगा ये कलर। इस पे लाए, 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 जैसा भी आपको मेन्यू बनाना है आप बना सकते हो। इसके बैकग्राउंड में चलो हमें कलर यूज करना है, बॉडी में हम चाहते हैं कि इमेज को यूज करना है तो बॉडी में हमने एक इमेज लगा ली, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट मेन्यू बनाना चाहते हैं, थोड़ा सा ही दिखे आपको, तो इसके बॉडी के बैकग्राउंड में हमने एक इमेज लगा लिया, बैकग्राउंड और यू आर एल, और यू आर एल देखो बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे थे कि सर वो बैकग्राउंड में इमेज लगा रहे हैं नहीं शो हो रहा है, तो बहुत सारे स्टूडेंट क्या कर रहे होंगे कि पाथ कॉपी करके पेस्ट यहाँ पे करेंगे ना तो अप्लाई नहीं होगा। यहाँ पे पाथ कॉपी करके पेस्ट करोगे तो यहाँ पे इमेज नहीं लग पाएगा, आपको पाथ सेट करना पड़ेगा, एक एक पाथ को लिखना पड़ेगा, तो कॉपी पेस्ट ना करना है ना। तो आते हैं और क्या करना था, मुझे इमेज लगाना था, तो इमेज लगाना था तो इमेज देख लेते हैं भाई, इमेज कहाँ पे रखा है, क्या नाम है इमेज का। तो मैं यहाँ पे आता हूँ और हम्म इमेजेस फोल्डर के अंदर इमेज हमने एक रखा था शायद, इमेजेस फोल्डर के अंदर हमने A B C dot J P G रखा है, तो images images slash A B C dot J P G, हाँ रन कराया, कुछ इस टाइप का इमेज आया, रन कराया, कुछ इस टाइप का इमेज आया। देखो लोड होने में थोड़ा टाइम लगेगा, आया। कवर करना है, पेज को कवर करना है तो क्या करोगे, इमेज को कवर करना है तो कौन सी प्रॉपर्टी बताई है, एक मिनट, हाँ बैकग्राउंड साइज प्रॉपर्टी बताई है, कवर लिख दिया, कवर हो गया, इमेज तो कवर होके आ गया है, है ना, इमेज तो कवर होके आ गया है, देखो कवर होके आ गया। अब इस मेन्यू का हमें ट्रांसपेरेंट कलर देना है, मेन्यू का ट्रांसपेरेंट कलर देना है गाइस। तो चलो हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, यहाँ पे जो मेन्यू का हमने डार्क कलर दिया है, इसका हमें मान लो कि R G B A colour transparent colour लगाना है, जो भी ट्रांसपेरेंट कलर लगाना है आप आर जी बी ए वैल्यू दे सकते हो। ब्लैक कलर का ट्रांसपेरेंट कलर लगाना है zero comma zero comma zero, ये मैं आपको आर जी बी ए कलर लगाना भी बता चुका हूँ। हमने कर लिया पॉइंट फाइव या पॉइंट सिक्स, जितना भी ट्रांसपेरेंट करना है आप कर सकते हो। मैंने बनाया देखो, और ऐसा कुछ आया है। अभी लोड हो रहा है कलर, कहाँ पे देखो इस टाइप का, इस टाइप का मेन्यू आया है, ट्रांसपेरेंट आ रहा है, ऐसे ट्रांसपेरेंट बना सकते हो। इस पे माउस ले जाने पे इसका भी कलर देना है, ये जो डार्क आ रहा है, ये डार्क आ रहा है ना, ये कलर डार्क आ रहा है, माउस ले जाने पे ये डार्क कलर आ रहा है, इसका भी ट्रांसपेरेंट कलर देना है, आप दे सकते हो। इसके बाहर बाहर मेन्यू के बाहर बाहर आपको बॉर्डर लगाना है, बॉर्डर वन पिक्सल का ब्लैक दिया है, उस पर व्हाइट कर लेते हैं तो ज्यादा सही दिखेगा। तो यहाँ पे मेन्यू का कलर हमने व्हाइट कर लिया, तो देखो व्हाइट कलर आया इसके चारों तरफ इमेज के वजह से ऐसा। इस पे माउस ले जाने पे आपको ट्रांसपेरेंट कलर जैसा भी देना है आप दे सकते हो। एल आई पे माउस ले जाने पे आपको आर जी बी ए कलर देना है, तो ब्लैक के जगह पे भी हमने व्हाइट कलर का आर जी बी ए कलर देना है, तो R G B A R G R G B A जो भी कलर का ट्रांसपेरेंट कलर देना है आप कलर पिकर से पिक करिए और वो वैल्यू पास कर लीजिए। आर जी बी ए हमने व्हाइट कलर का ट्रांसपेरेंट वैल्यू होता है two fifty five, two fifty five, two fifty five, और क्या कर लेंगे वन करेंगे तो डार्क कलर आएगा, और हमने कर लिया पॉइंट फोर तो व्हाइट कलर का ट्रांसपेरेंट कलर आएगा, और व्हाइट पे व्हाइट दिखेगा नहीं तो मैंने कर लिया ब्लैक, है ना। तो कुछ इस टाइप का आया। और जब मैं इस पे माउस ले जा रहा हूँ, देखो जब इस पे माउस ले जा रहे हैं तो व्हाइट कलर का आपको ट्रांसपेरेंट कलर आया, है ना। और ये C S S slowly apply हो रहा है, थोड़ा सा और मैं डार्क कर सकता हूँ इसको, तो व्हाइट कलर का मैंने कर दिया पॉइंट सेवन, तो इस टाइप का मेन्यू आपने बनाया, है ना। क्यों समझ आया? फिर से एक बार बताऊं क्या कि समझ आया बताओ। इसी में एक दूसरा मेन्यू बना दूं कि समझ आ गया सबको अच्छे से? सर नहीं क्लियर है, आ गया? फिर से बताने की जरूरत है क्या? यस सर आ गया।
आ गया, क्लियर है? यस सर, यस नहीं आया सर। कुलदीप थोड़ा फास्ट हो गया था सर जी। नो सर, पोजीशन कब पढ़ाएंगे? पोजीशन भी पढ़ा देता हूँ, अभी पढ़ा दूंगा पोजीशन, सारी प्रॉपर्टी बताऊंगा। पोजीशन देखो आज ही बता देते हैं, चलो अभी बता दूंगा। वीडियो पॉज हो गया था, एस एस लेना है, समझ तो आया है। अच्छा चलो मैं एक बार फास्टली एक बार और चीजों को रिपीट कर देता हूँ। एक और मेन्यू नीचे इसी के बाहर मेन्यू टू बनाता हूँ, थोड़ा सा इसको फास्टली बताऊंगा, आप समझने की कोशिश करना। अगर जिसको कम समझ आया है मैं फिर से एक दूसरा मेन्यू इसी मेन्यू के नीचे बनाता हूँ। डिव आईडी इक्वल, इस मेन्यू की आईडी क्या कर दी, मेन्यू टू, मेन्यू वन कर दिया, ठीक है, मेन्यू वन कर दिया। अब फास्टली कराऊंगा, देखो ये हमने बनाया और इसी मेन्यू को मैंने कॉपी कर लिया, ठीक है। मेन्यू के ऑप्शन मान लो यही रहेंगे, ये तो इतने में कोई दिक्कत नहीं है, CSS में ही प्रॉब्लम हुआ होगा, है ना। तो मैंने ये बनाया। अब इस पे ये CSS अप्लाई होगा क्या, जो भी यूएल दिया गया है आप आपने देखा, रन करा लेते हैं, रन कराया और ये आइटम्स यहाँ आ रहे हैं, देखो यहाँ पे आ रहा है, ये आ रहा है। इसको अब थोड़ा सा देखो तो हमें क्या करना है कि इसमें बुलेट्स आ रहे हैं। इमेज को अभी मैं हटा दूं क्या, चलो रहने देता हूँ, यहाँ पे दिख रहा है। तो ये बुलेट्स को बुलेट्स को हमको मेन्यू में बुलेट्स को नहीं रखना है, बुलेट्स को नहीं रखना है तो क्या करना पड़ेगा, हमें यूएल को CSS देना पड़ेगा। वो बुलेट्स किसके वजह से आ रहा था भाई, वो बुलेट्स आ रहा था यूएल के वजह से। तो यूएल को तो CSS दोगे, लेकिन यूएल को CSS दोगे तो सभी यूएल पे अप्लाई होगा, लेकिन हमें कौन से यूएल पे देना है CSS, जो मेन्यू वन डिवीजन के अंदर है। मेन्यू वन डिवीजन को के अंदर का यूएल सेलेक्ट किया और उसके स्टाइल को चेंज करना है तो लिस्ट स्टाइल प्रॉपर्टी होती है। बुल, बुलेट्स को आपको हटाना है तो लिस्ट स्टाइल नन कर सकते हो, बुलेट हट जाएगा। चलो बुलेट हट गया, चलो यहां से बुलेट हटा लिया आपने, बुलेट हट गया है ना। सॉरी ये क्या हो गया, एक मिनट, ये ब्लैक कलर कहाँ से आने लगा, कहीं से कुछ क्लोजिंग हट गई है क्या, एक मिनट, अच्छा वो लोड नहीं हुआ था, ठीक है। अब बुलेट हट गया, मेन्यू वन का भी स्टाइल देना है, चलो मेन्यू वन का भी थोड़ा सा स्टाइल दे देते हैं। तो menu menu hash menu hash menu one, hash menu one, और इसका कुछ हम बॉर्डर देते हैं, इस पर इसका कुछ बॉर्डर देते हैं, हाइट दे देते हैं। मान लो मेन्यू का हमने दे दिया हाइट जितना भी देना है, मान लो आपको इसका हाइट देना है sixty pixel, sixty pixel height देना है। विड्थ मान लो जितना भी देना है, मान लो हमें विड्थ देना है हंड्रेड परसेंट या ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल देना है। इसका विड्थ देना है ट्वेल्व हंड्रेड पिक्सल या एट हंड्रेड पिक्सल विड्थ देना है, तो एट हंड्रेड पिक्सल विड्थ कर लिया, है ना। एट हंड्रेड बैकग्राउंड देना है कुछ तो बैकग्राउंड दे सकते हो। बैकग्राउंड हमें मान लो बैकग्राउंड हमें ग्रेडियंट कलर देना है तो हमने लीनियर ग्रेडियंट यूज किया, linear hyphen gradient, linear gradient use किया, ग्रेडियंट कलर यूज किया, है ना। रिपीटिंग लीनियर ग्रेडियंट भी आप यूज कर सकते हो। तो लीनियर ग्रेडियंट में हमने दे दिया नेवी और स्काई ब्लू, दो कलर दिए हैं, और स्काई ब्लू। इस पे बॉर्डर कुछ लगाना है तो बॉर्डर दे दिया one pixel one pixel one pixel solid black colour. इतने में कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। ये मेन्यू बनाया, उसका स्टाइल दिया है कुछ इस टाइप का, है ना, कुछ इस टाइप का स्टाइल दिया है। सॉरी, ये विड्थ हमने कम कर दिया है भाई, ये विड्थ हमने एट हंड्रेड करना है, ठीक है। तो ऐसा देखो आया, ये थोड़ा सा इमेज बड़ी लग गई है ना, इसलिए लोड होने में टाइम लग रहा है। तो ऐसा आपने मेन्यू बनाया जिसका आपने ऐसा कलर दिया, ऐसा कलर दिया। अब इस पे बॉर्डर थोड़ा सा आपको इसके बाहर टॉप की तरफ स्पेस छोड़ना है तो आप मार्जिन का यूज कर सकते हो, या तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, अभी मार्जिन थोड़ा सा कंफ्यूजन है आपको, तो यहाँ पे हमने क्या कर लिया, इस डिवीजन के बाद B R tag two times use कर लिया इसके बाद, ताकि थोड़ा सा स्पेस पे दिखे, या तो मार्जिन यूज कर सकते हो। तो हमने बी आर टैग यूज किया, ये थोड़ा नीचे आया। इस पे बॉर्डर रेडियस लगाना है, तो बॉर्डर रेडियस लगाना है तो आपको पता है यहाँ पे थोड़ा सा हमें बॉर्डर रेडियस कुछ इस टाइप का देना है, बॉर्डर हाइफन रेडियस, और बॉर्डर रेडियस हमें देना है इस टाइप का, यानी कि फाइव पिक्सल देना है और फाइव पिक्सल देना है, जीरो पिक्सल देना है और जीरो पिक्सल देना है, ऐसा हमको बॉर्डर रेडियस देना है। रन करा लिया, कुछ ऐसा आया, ठीक है, कुछ इस टाइप का आया। कहाँ बॉर्डर रेडियस दे दिया, देखो इस टाइप क्या दिया है भाई, कुछ ज्यादा हो गया क्या, फिफ्टी हो गया, हाँ हाँ। अब यूएल यूएल आया। अब यूएल के बाद एल आई पे आते हैं। एल आई को हमें सेलेक्ट करना है, जो एल आई दिया है उसके लिस्ट आइटम को जो वर्टिकल आ रहे हैं उसको हॉरिजॉन्टल करना है। ये जो लिस्ट आइटम आ रहे हैं, ये एक लिस्ट आइटम है, ये दूसरा लिस्ट आइटम है, तीसरा लिस्ट आइटम है, चौथा लिस्ट आइटम है, पांचवा, छठवां, तो ये वर्टिकल आ रहे हैं, ब्लॉक लेवल एलिमेंट है, वर्टिकल आ रहे हैं। तो पहले तो हमें इसका बैकग्राउंड कलर देना है, इसका हम पहले बैकग्राउंड, लेकिन एल आई कौन से एल आई को सेलेक्ट करना है, इस तरह सभी एल आई स्पेस के अंदर सेलेक्ट हो जाएंगे, तो हमें उसी एल आई को सेलेक्ट करना है जो मेन्यू वन डिवीजन के अंदर है। तो menu one division space L I, इसका बैकग्राउंड कलर अभी दिया। आप बैकग्राउंड कलर पहले दे के देख लिया करो, बाद में हटाया करो, तो आपको कंफ्यूजन होगा। मैंने बैकग्राउंड कलर रेड दे दिया, अभी के लिए रेड दिया है, बाद में मैं कलर हटा दूंगा। इसका हाइट कुछ दे देते हैं, हाइट मान लो दे दिया फोर्टी पिक्सल, विड्थ इसका कुछ देना है, विड्थ मान लो हमने दे दिया वन ट्वेंटी पिक्सल, है ना। कुछ बॉर्डर देना है तो बॉर्डर भी दे सकते हो, border border one pixel solid black, अभी ब्लैक कलर का बॉर्डर दिया।
कुछ ऐसा दिख रहा है, ये मेन्यू कुछ ऐसा दिख रहा है। देखो इमेज, देखो ऐसा ऐसा दिख रहा है, ब्लॉक लेवल एलिमेंट है। अब इसमें क्या करना है भाई, हमें सेंटर में करना है, टेक्स्ट को सेंटर में करना है, तो एल आई को CSS देना पड़ेगा। तो टेक्स्ट को सेंटर में करने के लिए हमने किया text hyphen align, text align centre, और टॉप से सेंटर में लाना है तो लाइन हाइट, क्योंकि single line single height single line है तो लाइन हाइट कितना दे देंगे, जित, जितनी इसकी हाइट होगी, हाइट कितनी है फोर्टी पिक्सल, फोर्टी पिक्सल कर दिया। इसके कलर को चेंज करना है, कलर को मान लो कर देता हूं व्हाइट, तो व्हाइट कर दिया, ठीक है। कलर को करना है व्हाइट, व्हाइट कर दिया, ऐसा आया, ठीक है। इसके नीचे अंडरलाइन आ रहा है, तो अंडरलाइन को हटाने के लिए कौन सी प्रॉपर्टी होती है, टेक्स्ट डेकोरेशन प्रॉपर्टी होती है। कौन सी प्रॉपर्टी होती है, टेक्स्ट डेकोरेशन। और वो किसकी वजह से अंडरलाइन आ रहा है, ये अंडरलाइन किसके वजह से आ रहा है, ये अंडरलाइन आ रहा है एंकर टैग की वजह से, तो इसलिए एंकर टैग को आपको CSS देना पड़ेगा। टेक्स्ट डेकोरेशन आप लिखोगे, आपको मैंने जब एंकर टैग बताया था तो उसमें तीन वैल्यू पास करते हैं बताया था। Text decoration by default value होती है अंडरलाइन, ओवरलाइन लगाना है तो ओवरलाइन पास करते हो, और नहीं रखना है तो नन पास करते हो, है ना। अब इसको क्या करना है कि वर्टिकल आ रहा है, इसको हॉरिजेंटल करना है। ये मेन्यू वर्टिकल आ रहा है, इसको हॉरिजेंटल करना है, तो क्या करोगे, फ्लोट लेफ्ट का यूज कर लोगे। फ्लोट लेफ्ट, फ्लोट लेफ्ट कर लिया, चलो फ्लोट लेफ्ट कर लिया और फ्लोट लेफ्ट कर लिया, ये लेफ्ट में आ गया। ये जितने भी ऑप्शंस हैं सब एक दूसरे के लेफ्ट में आ गए, आ गया आ गया। अब इन सब के बीच में स्पेस देना है, बाहर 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 बाहर, इन सबके बीच में स्पेस देना है। तो हमने क्या कर लिया भाई, मार्जिन यूज कर लिया। मार्जिन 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 हमें यूज करना है टॉप बॉटम से। पहला, या तो आप केवल लेफ्ट में मार्जिन दे दो या केवल राइट में दे दो, या टॉप बॉटम से हमें करना है जीरो पिक्सल और मान लो टेन पिक्सल देना है, टेन पिक्सल देना है, यानी कि टॉप बॉटम से जीरो पिक्सल आएगा स्पेस और लेफ्ट राइट से लेफ्ट राइट से कितना आएगा टेन पिक्सल। तो देखो टॉप बॉटम से अप्लाई नहीं होगा और लेफ्ट राइट से सभी एल आई में इतना स्पेस सेट होके आ जाएगा। ये लोड होने में थोड़ा टाइम लग रहा है। हाँ, तो ये ब्रेक होके नीचे क्यों आ रहा है, क्योंकि विड्थ बढ़ जा रहा है। विड्थ बढ़ जा रहा है तो हम लोग क्या कर लेते हैं थोड़ा सा, क्योंकि या तो आउटर का विड्थ बढ़ा लो या तो मैं इसका क्या कर लूं, थोड़ा सा मैं कम कर लेता हूँ, फाइव पिक्सल कर लेता हूँ, ठीक है, और भी थोड़ा कम कर लेता हूँ, मार्जिन कुछ ज्यादा है, मैं टू पिक्सल कर लेता हूँ, ठीक है, ठीक है ना, या वन पिक्सल कर लेता हूँ। विड्थ थोड़ा कम हो गया है तो आप एट फिफ्टी से विड्थ बढ़ा लो, है ना। तो इसका विड्थ आप बढ़ा सकते हो, इसका विड्थ थोड़ा बढ़ा सकते हो, बढ़ा लेना आप। अब इसको क्या करना है, टॉप में ले जाना है। टॉप में ले जाने के लिए हम लोग अभी आपको transform के बहुत सारी वैल्यू बताएंगे। तो या तो मार्जिन माइनस टॉप भी कर सकते हो, या तो आप यूज कर सकते हो transform, transform प्रॉपर्टी। और इसमें टॉप बॉटम शिफ्ट करने के लिए आप translate यूज कर सकते हो। क्या यूज कर सकते हो, translate, translate. और वाई वाई एक्सिस पे अगर पॉजिटिव वैल्यू दोगे तो ये नी, नीचे आएगा। हमने कर लिया टेन पिक्सल, टेन पिक्सल, तो ये वाई एक्सिस से टेन पिक्सल नीचे आ गया। देखो वाई एक्सिस से टेन पिक्सल नीचे आ गया। अभी देखो रिफ्रेश होके आएगा। और जितनी वैल्यू बढ़ाते जाओगे उतना ये नीचे आते जाएगा, और यही वैल्यू आप निगेटिव करोगे तो ऊपर जाएगा। तो देखो ये आया, कुछ ज्यादा ही कर दिया है, कम कर लेते हैं। हमने कर लिया सेवन, सेवन कर लिया तो कुछ ऐसा आया, ठीक है ना, ऐसा। इस पे भी बॉर्डर रेडियस अप्लाई करना है, आप कर सकते हो। इस पे भी बॉर्डर रेडियस अप्लाई करना है तो बॉर्डर रेडियस एल आई पे भी बॉर्डर रेडियस देना है, तो बॉर्डर हाइफन रेडियस आपको देना है। मान लो हमने देना है four pixel, four pixel, zero pixel, zero pixel, तो कुछ ऐसा बॉर्डर रेडियस आएगा। इसमें भी आप कलर, ग्रेडियंट कलर दे सकते हो, इसका भी आप ग्रेडियंट कलर दे सकते हो। देखो ऐसा मेन्यू आया है, इसमें भी ग्रेडियंट कलर दे सकते हो। तो हमें क्या करना है कि रेड के जगह पे रेडियल ग्रेडियंट यूज करना है, तो हमने कर लिया रेडियल, रेडियल हाइफन ग्रेडियंट, और इसमें हमने वही कलर यूज किया नेवी, नेवी और स्काई ब्लू, है ना, नेवी और स्काई ब्लू। तो देखो इसका कुछ कलर ऐसा आया, इस टाइप का मेन्यू आया। इस पे माउस ले जाने पे कलर को चेंज करना है तो वो सारी चीजें आप कर सकते हो। सर्किल शेप में करना है तो मैंने आपको बताया था क्या यूज कर सकते हो, सर्कल कलर। तो आपको ये सारी चीजें चीजें ग्रेडियंट वगैरह बता दे दी चुका हूं, आप बना सकते हो, है ना। तो देखो ये सर्किल में आया, ठीक है। तो मेन्यूज बनाने के लिए आपको समझ आया, बताओ क्यों?
हम्म वैसे होवर लगाना है, एच ओवर लगा सकते हो। यस सर, को, कौन पूछ रहा था जिसको कंफ्यूजन था? चलो नेक्स्ट पेज पे आते हैं। अब हम लोग देखते हैं rotate वगैरह, रोटेशन कैसे करते हैं। हम लोग CSS थ्री की प्रॉपर्टी देखते हैं rotate करने करना। तो एच टी एम एल में आते हैं, एच टी एम एल में आते हैं और सर सैंतालीस से पहले पेज पहले पेज का छूट गया, विपिन पटेल सैंतालीस। चलो लास्ट में एक बार पूछ लेना, अभी पढ़ा लेने दो, ठीक है। हाँ तो आते हैं हेड सेक्शन पे और हेड की क्लोजिंग किया। बॉडी पे आते हैं, बॉडी सेक्शन, बॉडी की क्लोजिंग और सेव कर लिया। हम्म ठीक है, तो अभी देखते हैं demo fifty six dot H T M L. हाँ demo six dot H T M L, और यहाँ पे हमने एक बनाया डिवीजन बनाया, एक डिवीजन बनाया। चलो सिंपल एक डिवीजन बनाया, एक डिवीजन बनाया। अब इसको rotate करने देखना है हमें, क्या करना है, डिवीजन को rotate करना देखना है। और rotate करने के लिए कितने प्रॉपर्टी यूज करते हैं, बहुत सारे उसके लिए प्रॉपर्टी यूज करते हैं, transform, transform प्रॉपर्टी यूज करते हैं। और 2d transform में कितने प्रॉपर्टी हम लोग यूज करेंगे, एक देखेंगे rotate, क्या देखेंगे, rotate, rotate देखेंगे। फिर उसके बाद rotate के बाद देखेंगे skew, क्या देखेंगे, skew देखेंगे। skew के बाद देखेंगे skewX, ठीक है। फिर देखेंगे skew, skew Y, skew Y, फिर देखेंगे scale, scaleX. अभी ये बताऊंगा मैं, अभी यूज कराऊंगा तो आपको समझ आएगा। scaleX, scaleY और scale, scale, और उसके बाद और ट्रांजिस translate अभी बताया था ना, तो translate है ना, translate देखेंगे, translate, एक minute, translate X, translate Y, translate Y और translate, ये two D two D rotation के हैं, translate है ना, translate, इतने वैल्यू हम लोग देखेंगे, यानी कि rotate, skew है ना, rotate, skew, बहुत सारी वैल्यू इसके होते हैं।
translate, हाँ वैसे ही, हाँ वैसे ही अभी थ्री डी रोटेशन में भी हम लोग देखेंगे क्या, यानी कि अभी देखेंगे rotate एक्स, rotate Y और rotate जेड, इसको भी देखेंगे। तो चलो इसको rotate यानी कि rotate transform transform प्रॉपर्टी देखना है और इसके इतने सारे वैल्यू को कवर करेंगे हम लोग। तो देखो ये डिवीजन बनाया हमने, हमने जो डिवीजन बनाया है यहाँ पे, ये जो डिवीजन बनाया है, अब इसको CSS देना है, इसको rotate करना है, तो स्टाइल लगाते हैं, स्टाइल, स्टाइल की क्लोजिंग, ठीक है। डिवीजन है, हाइट दे दिया मान लो चार सौ पिक्सल, विड्थ दे दिया चार सौ पिक्सल, बॉर्डर दे दिया कुछ भी, border ten pixel solid red दे दिया, बैकग्राउंड कलर कुछ देना है, बैकग्राउंड एक्वा कर लिया, बैकग्राउंड एक्वा। इसमें कोई हमको टेक्स्ट लिखेंगे आगे तो टेक्स्ट का कलर मान लो व्हाइट करना है, कुछ डार्क कलर, एक्वा के जगह पे कुछ डार्क कलर कर लेते हैं, मान लो पर्पल कर लेते हैं ताकि व्हाइट कलर इसमें सही दिखे। और टेक्स्ट को सेंटर में करने के लिए हॉरिजॉन्टली क्या करोगे, ये सारी चीजें पता है, इसमें टेक्स्ट लिखेंगे उसको सेंटर में करना है तो सेंटर टेक्स्ट अलाइन सेंटर, और टॉप से सेंटर में करना है तो लाइन हाइट कितना पास करोगे, चार सौ पिक्सल करोगे। और फॉन्ट साइज थोड़ा बढ़ाना है तो फॉन्ट साइज कर लिया, फॉन्ट साइज कर लिया मान लो पचास पिक्सल, ठीक है। एक डिवीजन सिंपल हमने बनाया है, एक डिवीजन सिंपल बनाया है, एक डिवीजन सिंपल बनाया है, इसके अंदर हमने कुछ भी टेक्स्ट लिखा, मान लो हमने लिख दिया कुछ भी, हमने लिख दिया Techpile ही लिख दिया, Techpile. रन कराते हैं, रन करा लेते हैं, डेमो छप्पन, ये ऐसा आया। अब इसको सेंटर में करना है, इस डिवीजन को सेंटर में करना है तो क्या यूज करेंगे, सेंटर में यूज करना है इसको, इसको बॉर्डर टेन पी, अच्छा यहाँ पे बॉर्डर इसलिए अप्लाई नहीं हो रहा है क्योंकि देखो अब इसको सेंटर में करना है तो क्या यूज करोगे, आपको सेंटर में करने के लिए सेंटर टैग का यूज कर सकते हो, या तो आप मार्जिन का यूज कर सकते हो, मार्जिन जीरो पिक्सल ऑटो बताया था ना, क्यों, या तो translate का भी यूज कर सकते हो, मार्जिन ऑटो। हाँ तो मार्जिन जीरो पिक्सल ऑटो से क्या होगा, मार्जिन जीरो पिक्सल ऑटो से होगा, यहाँ पे हमने यानी कि बाहर बाहरी स्पेस देना, आउटर स्पेस देना है, तो हमने लिखा मार्जिन जीरो पिक्सल ऑटो का मतलब है कि टॉप बॉटम से जीरो पिक्सल और लेफ्ट राइट से ऑटो, लेकिन हमें टॉप बॉटम से भी स्पेस देना है तो हमने दे दिया एक सौ पचास पिक्सल, यानी कि इसके टॉप में एक सौ पचास पिक्सल और बॉटम में एक सौ पचास पिक्सल, बाहर का स्पेस और लेफ्ट राइट से ऑटो यहाँ पे सेंटर में आ गया।
है ना। यानी कि टॉप में एक सौ पचास पिक्सल, बॉटम में एक सौ पचास पिक्सल, लेफ्ट से ऑटो, राइट से ऑटो, ये डिवीजन सेंटर में आया है। अब इस पे, इस डिवीजन पे हमको rotate प्रॉपर्टी देखनी है, यानी कि सॉरी transform प्रॉपर्टी देखनी है, इस डिवीजन को rotate करना है। rotate करने के लिए transform प्रॉपर्टी का यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? transform, transform प्रॉपर्टी का यूज करते हैं और यूज किया rotate, rotate किया, ठीक है। rotate कितने एंगल पे rotate करना है भाई, वो डिग्री इसके अंदर आपको पास करना पड़ेगा। हमने कर लिया बीस डिग्री, बीस डिग्री किया है तो ये बीस डिग्री में ये डिवीजन rotate हो गया, ये बीस डिग्री पे rotate हो गया। जितने एंगल पे आपको rotate करना है आप वो एंगल इसके अंदर पास करोगे, उतने डिग्री पे ये rotate होता जाएगा। आपने किया, अब देखो ये ऐसे rotate हुआ। आप जितना एंगल आपको पास करना है उतने एंगल आप पास कर सकते हो, rotate हो सकता है। चलो हमें rotate अभी नहीं करना है, हमें जब उस पे माउस कर्सर ले जाएं, माउस ले जाएं तब rotate करना है। तो क्या करना पड़ेगा, उस डिवीजन पे आप माउस ले जाओ तब rotate करना है, तो क्या यूज करोगे बताओ? एच ओवर, किसका एच ओवर लगाओगे, किसका एच ओवर लगाओगे आप, किसका एच ओवर लगाओगे भाई? देखो इसकी आईडी क्या है, आईडी नहीं है, डिवीजन है, डिवीजन का एच ओवर लगाओगे, डिव कॉलन एच ओवर, और यहाँ पे हमने यूज किया क्या, हमें यूज किया transform, transform यूज किया, transform, और rotate करना है तो rotate पास किया, rotate करना है तो rotate पास किया। कितने एंगल पे rotate करना है भाई, मान लो पैंतालीस डिग्री पे rotate करना है, पास किया, पैंतालीस एंगल पे ये rotate तो हो गया देखो, लेकिन ये rotate ये rotate पहले rotate नहीं हुआ है, जब आपने उस पे, एक मिनट इस चैट बॉक्स को मैं साइड में कर दूं, एक मिनट, तो देखो माउस ले गए ये rotate हो रहा है, माउस ले गए ये rotate हो रहा है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है कि इसको स्लोली अप्लाई करना है। इसका मान लो माउस ले जाने पे आपको बैकग्राउंड कलर भी चेंज करना है, माउस ले जाने पे हमें बैकग्राउंड कलर चेंज करना है। बैकग्राउंड मैंने मैंने मान लो कर लिया नेवी, बॉर्डर का भी कलर चेंज करना है तो बॉर्डर हमने कर लिया टेन पिक्सल सॉलिड येलो। तो ये सारी प्रॉपर्टी चेंज हो रही है, यानी कि rotate हो रहा है, ये नेवी चेंज हो रहा है, ये यानी कि बैकग्राउंड चेंज हो रहा है और ये बॉर्डर चेंज हो रहा है। सबको सारे CSS अप्लाई होने में हम ट्रांजिशन डिले देना चाहते हैं, तो प्रॉपर्टी कौन सी है, ट्रांजिशन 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 और ट्रांजिशन टाइमिंग फंक्शन एक प्रॉपर्टी होती है, वो भी अब मैं आपको आगे बता दूंगा। देखो बहुत सारी चीजें हैं CSS में, अगर पढ़ने लगो एक एक चीजों को मैं आपको बहुत डीपली बताऊंगा तो बहुत फिर एच टी एम एल ही पढ़ पाओगे, है ना। बहुत सारी चीजें हैं। तो आप देखो यहाँ पे हमने लिख दिया ऑल, सबको एक साथ आपको अप्लाई करना है तो आप ऑल लिख सकते हो, ऑल और टू सेकेंड, टू सेकेंड कर सकते हो, इजी। अब इसके बीच में डिफाइन करते हैं, डिले का स्टाइल डिफाइन कर सकते हैं। इजी के जगह पे आप देखो करके देखना, इजी कर सकते हो, इजी के जगह पे आप लीनियर कर सकते हो। इजी में एक्चुअल में होता क्या है कि स्पीड पहले क्या होता है, पहले स्लो होता है, बीच में फास्ट होता है, फिर स्लो हो जाता है। इसको चलो मैं अलग से प्रॉपर्टी बता दूंगा कि इजी क्या होता है। इजी की जगह पे आप इजी इन भी कर सकते हो, तो उसमें क्या होगा कि स्लो स्टार्ट होगा then fast होगा इजी इन में। इजी इन आउट भी कर सकते हो, यानी कि स्लो स्टार्ट होगा होगा फिर नॉर्मल स्पीड रहेगा, फिर से स्लो हो जाएगा। फिर ऐसे ही आप इजी आउट कर सकते हो, यानी कि स्लो इन होगा। तो ये बहुत सारी प्रॉपर्टी होती हैं। तो चलो मैंने यहाँ पे लीनियर करोगे तो सेम स्पीड से क्या होगा, अप्लाई होगा। तो ये सारी चीजें हैं। तो आपने लिखा ऑल इजी वन टू सेकेंड किया, अब ये सारी चीजें दो सेकेंड में अप्लाई होंगी। देखो मैंने रन कराया, मैंने रन कराया और रन कराने के बाद देखो ये स्लोली अप्लाई हो रहा है, यानी कि बैकग्राउंड स्लोली अप्लाई हुआ, बैकग्राउंड स्लोली अप्लाई हुआ, बॉर्डर स्लोली अप्लाई हुआ और और transform transform स्लोली अप्लाई हो रहा है। अब देखो इसको आपको वन साइकिल मूव करना है तो डिग्री क्या पास कर लोगे, वन साइकिल मूव करना है। मान लो अभी हमने सिक्सटी सिक्सटी डिग्री मूव करना है, सिक्सटी डिग्री मूव करना है, तो ये तो आपने पास किया, ये तो डिग्री आपने पास किया। जब लेकिन माउस हटा रहे हो तो कौन सा CSS अप्लाई हो रहा है, माउस जब हटा रहे हो तो कौन सा CSS अप्लाई हो रहा है, बॉक्स यानी कि डिवीजन के अंदर का। तो उस पर कोई ट्रांजिशन आपने डिले दिया है, यानी कि इसके लिए तो स्लोली अप्लाई हो रहा है, लेकिन माउस हटा रहे हो तो डिव वाला CSS अप्लाई हो रहा है। तो इसके लिए भी आप आप चाहते हो कि ये भी CSS स्लोली अप्लाई हो, तो आप क्या लिखोगे, transition transition all easy one second आप दे सकते हो, ऑल इजी वन सेकेंड, और रन कराया, ऐसा आया, माउस हटाया ऐसा है, माउस हटाया ऐसा है। वन साइकिल मूव कराना है तो थ्री सिक्सटी डिग्री पास कर सकते हो, थ्री सिक्सटी कर लिया और देखो वैसा वन साइकिल मूव हुआ, हटाए ऐसा। क्लॉकवाइज rotate हो रहा है, यानी कि डिग्री आपने पॉजिटिव दिया है तो ये क्लॉकवाइज rotate हो रहा है, और ये निगेटिव दे दोगे तो ये एंटी क्लॉकवाइज rotate होगा। हुआ, रन कराते हैं, देखो है ना, हटाया तो ये आपने देखा।
ठीक है, ये rotate करना देखा। अब मैं transform की एक वैल्यू आपने rotate समझ में आई, यानी कि जितने डिग्री पे rotate करना है आप दे सकते हो, जितने एंगल पे आप rotate करना चाहते हो आप वो वैल्यू दीजिए, उतने एंगल पे rotate हो जाएगा। दूसरी वैल्यू हम लोग देखते हैं transform की, skew देखते हैं। क्या देखते हैं? skew. इसको मैंने हटाया और इसके जगह पे skew पास किया, skewX, यानी कि इस डिवीजन को, ये जरूरी नहीं है कि डिवीजन पे ही आप अप्लाई करो, आप किसी भी टैग पे अप्लाई कर सकते हो ये transform. skewX किया, यानी कि इसको आप क्या क्या करना चाहते हो, बेंड करना चाहते हो, किसी एंगल पे आप बेंड करना चाहते हो। जैसे हमने कर लिया टेन डिग्री, यानी कि टेन डिग्री पे टेन डिग्री पे इसको हमने क्या करना है कि टेन डिग्री पे इस डिवीजन को बेंड करना है। तो देखो कुछ एक्स एक्सिस पे तो माउस ले जा रहे हो तो कुछ ऐसा rotate हो रहा है, यानी कि इमेज बेंड हो रही है, हो रहा है ना। तो एक्स एक्सिस पे बेंड करने के लिए आप skewX का यूज कर सकते हो। आप चलो ये डिग्री आप अधिक कर सकते हो, मैंने कर दिया पैंतालीस डिग्री, तो ये पैंतालीस डिग्री पे एक्स एक्सिस पे बेंड हो जाएगा। देखो इस टाइप का है ना, इस टाइप का बेंड हो जाएगा, ये डिवीजन इस टाइप का बेंड हो जाएगा। वैसे ही वैसे ही आप वाई एक्सिस पे बेंड करना चाहते हो, वाई एक्सिस पे बेंड करना चाहते हो तो skew क्या पास कर लोगे, जितने एंगल पे आपको पास करना है आप पास कर सकते हो skewY, तो वाई एक्सिस पे ये बेंड हो गया, है ना। देखो ऐसा हो रहा है, ऐसा बेंड हो रहा है। तो अब बात करते हैं दोनों को हम हमें एक साथ बेंड करना है, एक्स एक्सिस पे भी और वाई एक्सिस पे, दोनों को एक साथ अप्लाई करना है। तो आप उसके लिए यूज कर सकते हो transform प्रॉपर्टी, और transform में केवल और केवल पास कर सकते हो skew, और पहले डिफाइन करोगे एक्स एक्सिस की वैल्यू, एक्स एक्सिस पे कितना बेंड करना है, मान लो हमने टेन किया कॉमा और ट्वेंटी कर दिया। वाई एक्सिस पे कितना बेंड करना है, यानी कि पहली वैल्यू होती है एक्स एक्सिस की और दूसरी वैल्यू क्या होती है वाई एक्सिस की। तो आपने ऐसा लिखा, रन कराया और देखो दोनों एक्सिस पे अब बेंड हो रहा है, वाई एक्सिस पे भी और एक्स एक्सिस पे भी, दिख रहा है कि नहीं। आप वैल्यू सेम कर लो तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस आपने दोनों दिया है सेम, तो देखो अब एक साथ एक साथ देखो ऐसे बेंड कर सकते हो, है ना। तो ये skew की वैल्यू आपने देखा, skew समझ आया, skew यानी कि बेंड करने के लिए ये चार वैल्यू आपने देखा, transform rotate, skew, skew Y, skew X, sorry. अब देखो अब देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, transform transform की तीसरी वैल्यू यूज करता हूँ, scale.
अब देखो scale का यूज हम लोग करते हैं जूम करने के लिए। अब इस डिवीजन की मैं बात करूं, अभी scale कोई भी यूज नहीं हो रहा है। चलो मैंने बात करूं तो जूम करने के लिए आपके पास एक तरीका अभी अवेलेबल है। जूम करने के लिए आपके पास एक तरीका अवेलेबल है। क्या करते हो, करते क्या हो आप, क्या करते हो, इसको जूम करना है तो माउस ले जाने पे जूम करना है तो इसकी हाइट और विड्थ इंक्रीज कर देते हो, लेकिन उसके अंदर का क्या टेक्स्ट बढ़ता है क्या? हाइट विड्थ बढ़ाओगे तो माउस ले जाने पे केवल हाइट ही विड्थ तो बढ़ेगा, टेक्स्ट इसके अंदर का थोड़ी जूम होगा। यानी कि टेक्स्ट को भी बढ़ाना है तो आपको फॉन्ट साइज फिर से डिफाइन करना पड़ेगा होवर के अंदर, तभी तो बढ़ेगा। क्यों बताओ? यानी कि आपको इसको जूम करना है तो यानी कि हाइट भी बढ़ाना है, विड्थ भी बढ़ाना है, इसके अंदर टेक्स्ट भी बढ़ाना है, तो तीन बार आपको तीन प्रॉपर्टी लिखनी होगी, यानी कि हाइट, विड्थ और फॉन्ट साइज। लेकिन हम चाहते हैं कि इस पे माउस ले जाने पे इसका टेक्स्ट भी बढ़ जाए, केवल एक प्रॉपर्टी यूज करना पड़े, तो आप scale का यूज कर सकते हो। और देखो मैं अगर वेबसाइट दिखाऊं आपको यहाँ पे, तो देखो ये वेबसाइट ओपन हो रहा है, तो तब तक मैं CSS आपको बताता हूँ। देखो उसके लिए यूज करते हैं transform scale. अगर अगर आपको विड्थ बढ़ानी है तो आप लिखोगे, हमने लिखा scaleX, यानी कि आपको एक्स एक्सिस पे ये एक्स एक्सिस है, इसका विड्थ आपको बढ़ाना है तो आप scaleX use करोगे। अगर मैं वेबसाइट की बात करूं, यहाँ पे वेबसाइट ओपन हुआ है और यहाँ पे देखो आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे इस पे माउस ले जा रहे हो, थोड़ा सा जूम हो रहा है इसमें, लेकिन ये स्लोली अप्लाई हो रहा है। देखो ये CSS स्लोली अप्लाई हो रहा है, तो इसके लिए क्या यूज किया गया किया गया होगा, वही ट्रांजिशन यूज किया गया होगा, है ना। यहाँ पे देखो स्लोली अप्लाई हो रहा है, लेकिन जूम भी हो रहा है और इसके अंदर का टेक्स्ट भी बढ़ रहा है, बढ़ रहा है कि नहीं थोड़ा, देखो टेक्स्ट का साइज भी बढ़ रहा है, है ना। तो ऐसा जूम करने के लिए यहाँ पे नीचे यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे भी देखो ये भी जूम हो रहा है, माउस जिस पे ले जा रहा हो थोड़ा सा जूम हो रहा है। तो ये प्रॉपर्टी अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स एक्सिस पे बढ़ाना है, यानी कि उसका विड्थ बढ़ाना है। बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू हमने कर दिया है, यानी कि बाय डिफॉल्ट वैल्यू होती है इसकी वन। जूम ही करने के लिए नहीं, जूम आउट आपको हाइट विड्थ को कम भी करना है तो भी आप scale का यूज कर सकते हो। देखो एक्स पे किया है, बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। रन कराते हैं, देखो कोई अभी चेंजेस आपको नहीं मिलेगा, होवर के अंदर डिफाइन किया है। अब मैं बात करूं, इसको मैं बनाता हूं, मैंने कर दिया टू और scaleX पास किया है, scaleX है और मैंने देखो इसको टू कर दिया, तो इसका मतलब क्या है कि इसका जो आपने जो भी विड्थ था, एक्स डिफाइन किया तो जो भी विड्थ था, क्या विड्थ था, फोर हंड्रेड था, तो इसका विड्थ इसका जस्ट डबल हो जाएगा। देखो यानी कि दो गुना हो जाएगा उसका विड्थ। टू कर दिया है तो उसके विड्थ का जस्ट डबल हो जाएगा, एक्स यूज किया है तो। तो देखो हुआ कि नहीं, अभी मैंने एक्स यूज किया है, वाई भी यूज करता हूं। अभी मैंने क्या करना है, वन पॉइंट फाइव कर दिया। इसका टोटल विड्थ कितना था भाई, इस डिवीजन का विड्थ कितना था, फोर हंड्रेड था, यानी कि इसका टोटल माउस ले जाने पे विड्थ कितना हो जा रहा होगा बताओ, इस इसका माउस ले जाने पे टोटल विड्थ कितना हो जा रहा होगा, यानी कि इसका जस्ट डबल हो जा रहा होगा, यानी कि आठ सौ हो जा रहा होगा, चार सौ है तो। वैसे ही अगर मैंने इसका वन पॉइंट टू कर लिया, वन पॉइंट फाइव कर लिया, तो इसका जस्ट डेढ़ गुना हो जाएगा, डेढ़ से यानी कि वन पॉइंट फाइव से इसका विड्थ मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। थोड़ा सा केवल जूम करना है तो वन पॉइंट वन, थोड़ा सा आपको बढ़ाना है तो वन पॉइंट वन कर सकते हो, थोड़ा सा विड्थ इंक्रीज होगा, देखो, है ना। तो ऐसे ऐसे आप वाई एक्स एक्सिस पे बढ़ाना है तो एक्स एक्सिस यूज कर सकते हो, वैसे ही वाई एक्सिस का बढ़ाना है तो वाई एक्सिस कर सकते हो, यहाँ पे वाई एक्सिस कर लिया तो ऐसे मान लो आपने किया वाई और टू कर दिया तो इसका हाइट जस्ट डबल हो जाएगा, हो जाएगा ना। लेकिन अब हम बात करते हैं कि दोनों को एक साथ डिफाइन करना है तो क्या करोगे, तो दोनों को एक साथ डिफाइन करना है तो आप यूज करोगे scale प्रॉपर्टी। क्या यूज करोगे, scale प्रॉपर्टी। क्या, scale, scale यानी कि scale यूज करोगे। अब देखो इसका हाइट और विड्थ जस्ट डबल हो जाएगा, यानी कि देखो कैसा जूम हुआ है। मैंने scale करेंगे तो हाइट और विड्थ दोनों ही अप्लाई होगा, हाइट विड्थ दोनों ही अप्लाई होगा, हाइट विड्थ दोनों ही अप्लाई होगा। तो ऐसे आप scale का यूज कर सकते हो। हमें इतना जूम नहीं करना है, वन पॉइंट वन कर दिया। अब देखो थोड़ा सा जूम हुआ है, थोड़ा सा ट्रांजिशन मैंने स्लो अप्लाई किया है तो मैं इसको फास्ट कर दे रहा हूं और वन कर दिया। हम्म देखो तो ये आपको समझ आया, बताओ ये इतना समझ आया। अब देखो अब इसमें तीसरी आपने इतने वैल्यू देख लिए और transform, skew, skew Y, skew X, rotate, yes sir, scale X, scale Y. इसको मैं आता हूं अब नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेज पे नहीं इसी पे मैं बता देता हूं। transform, transform, अब हम हम लोग यूज करते हैं translate. क्या यूज करते हैं, translate. अभी यूज कराया था ना मेन्यू में, तो translate यूज किया, translate यूज किया और translateX यूज किया। देखो translate का यूज क्यों करते हैं, translate का यूज करते हैं इसके एक्चुअल पोजीशन से आपको इसके इस डिवीजन के, अभी तो मैंने हटा दिया है, देखो translate वगैरह जूम यूज, हाँ एक मिनट, हाँ कलर चेंज हो रहा है, हाइट भी चेंज नहीं हो रहा है। तो देखो translate का यूज करते हैं इस डिवीजन को, इस डिवीजन जरूरी नहीं है कि डिवीजन पे ही आपको आपको अप्लाई करना है, आप किसी भी टैग पे अप्लाई कर सकते हो। तो इस टैग को आप अपने इसके एक्चुअल पोजीशन से आप कहीं पे top bottom left right shift करना चाहते हो, है ना, तो आप क्या यूज कर सकते हो, मा, मार्जिन का तो यूज कर सकते हो, लेकिन मार्जिन का एक्चुअल यूज क्या होता है कि उसके बाहर बाहर स्पेस छोड़ना। लेकिन आप चाहते हो इसके बगल में टेक्स्ट लिखा हो, ऊपर टेक्स्ट लिखा हो, राइट में टेक्स्ट लिखा हो, बॉटम में टेक्स्ट लिखा हो, उस पर कोई इफेक्ट ना आए। अगर मार्जिन यूज करते तो क्या होता है, इसके नीचे अगर इसके नीचे अगर टेक्स्ट लिखा है, अगर इसके नीचे मान लो इसके अंदर इसके नीचे मैंने टेक्स्ट लिखा है, कुछ ऐसे टेक्स्ट लिखा है, अब इसको मार्जिन में दूंगा, इसको मार्जिन दूंगा, मान लो कि मुझे इसको नीचे करना है, इस डिवीजन को थोड़ा नीचे करना है, ये टेक्स्ट है तो नीचे करना है, तो जब मार्जिन आप इसमें टॉप से मार्जिन बढ़ाओगे तो इसके इसके नीचे जो टेक्स्ट है वो भी नीचे आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? आपने देखा होगा कि उसके नीचे जितना कंटेंट होगा, होगा उसके साथ साथ वो कंटेंट भी आता है। लेकिन हम चाहते हैं कि उसके आसपास जितने कंटेंट है उस पर इफेक्ट ना आए, तो आप ट्रांसफॉर्म ट्रांजिशन का यूज कर सकते हो। तो ट्रांजिशन का यूज करते हैं टॉप से ट्रांजिशन, या नहीं सॉरी ट्रा, translate का, यानी कि transform translate का यूज करते हो आप टॉप से लेफ्ट, टॉप में, बॉटम में, लेफ्ट में, राइट में आपको किसी एक्चुअल पोजीशन से किसी भी एच टी एम एल एलिमेंट को शिफ्ट करना है तो आप translate का यूज करते हो। तो एक्स किया हमने, एक्स में किया मान लो हंड्रेड पिक्सल, एक्स में किया translate एक्स और हंड्रेड पिक्सल किया, तो देखो क्या होगा। इसको हमने किया, अब देखो इसको रन कराता हूं। जब माउस ले जाओगे, माउस ले जाने पे हमने अप्लाई किया है ना, तो जब माउस आप ले जाओगे तो ये एक्स एक्सिस पे डिफाइन किया, यानी कि ये एक्स एक्सिस है, तो हंड्रेड पिक्सल राइट की तरफ शिफ्ट हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? हुआ ना, यानी कि हंड्रेड पिक्सल राइट की तरफ शिफ्ट हुआ। वैसे ही आपको लेफ्ट में लाना है तो ये वैल्यू क्या कर सकते हो, निगेटिव दे सकते हो। अभी मेन्यू में आपने देखा था टॉप बॉटम में, टॉप में हमको मेन्यू एल आई को ले जाना था तो हमने यूज किया था, तो ये वैल्यू निगेटिव में कर दोगे तो देखो ये इधर आया। वैसे ही आप बॉटम, ये ऐसे transform है, इसको मैंने हटाया और यूज किया translate एक्स और वाई भी यूज कर सकते हो, तो वाई यूज कर लिया। अब देखो ये टॉप में जाएगा कि बॉटम में, बताओ। माइनस में वैल्यू है, टॉप में जाएगा कि बॉटम में? टॉप में रहेगा तो बॉटम में आता, सॉरी पॉजिटिव होती तो ये बॉटम की तरफ आता है ना, पॉजिटिव वैल्यू होती तो बॉटम में आया, और निगेटिव वैल्यू हो जाएगी तो ये टॉप की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। आपने एल आई में माइनस में वैल्यू इसकी दी थी, देखा था आपने, किया था, तो ये ऐसा आया, ठीक है ना। अब देखो, अब इसको भी मैं कमेंट करता हूं, एक लास्ट वैल्यू और भी हम लोग देख लेते हैं, क्या एक लास्ट वैल्यू और भी देख लेते हैं। तो इसका वैल्यू अभी और भी, चलो थ्री डी का भी हम लोग देख लेंगे। तो एक वैल्यू है transform, transform और transform में हमने लिखा translate, translate, और translate में अब आपको डिफाइन करना है पहले एक्स एक्सिस का फिर वाई एक्सिस का। आपको एक्स एक्सिस से हंड्रेड पिक्सल मान लो करना है, यानी कि टॉप से नीचे लाना है, कॉमा, और दूसरी वैल्यू डिफाइन करते हैं वाई एक्सिस का। तो आपने एक्स एक्सिस से हंड्रेड पिक्सल, वाई एक्सिस से हंड्रेड पिक्सल, तो ये किधर की तरफ जाएगा, टॉप से नीचे और लेफ्ट से राइट। देखो इस पे लाए तो टॉप से हंड्रेड पिक्सल नीचे आया और हॉरिजॉन्टली आपका हंड्रेड पिक्सल आगे शिफ्ट हुआ। अगर इसको हमको क्या करना है कि इसको माइनस में दे दें तो ये किधर की तरफ शिफ्ट शिफ्ट होगा, टॉप और लेफ्ट की तरफ, ये टॉप लेफ्ट की तरफ होगा। अभी क्या हो रहा है, राइट और बॉटम की तरफ हो रहा है, तो ऐसे आपने निगेटिव वैल्यू दिया है ना। अब चलो इसको भी मैंने कमेंट किया। अब आपने rotate देखा, यहाँ पे rotate कौन सा देखा है, इसमें rotate आपने देखा है, आपने rotate देखा है केवल 2d Rotation. अभी हमने एक छोटा सा और एग्जांपल आपको मैं बताता हूं। transform, transform कोई डिवीजन है, मान लो अभी वो डिवीजन जेड एक्सिस के करस्पॉन्डिंग क्या हो रहा है, rotate हो रहा है। लेकिन इस डिवीजन को मैं अगर बताऊं, कोई पेज होता, अनिकेत एक पेज देना, हम्म transform transform और rotate हमने किया, rotate किया, rotate, और rotate हमें करना है एक्स एक्सिस से केवल। जैसे rotate करना है और एक्स एक्सिस पे rotate करना है, तो rotate अभी जो डिवीजन आपने rotate केवल यूज किया था तो कैसे rotate हो रहा था, वो जेड एक्सिस के करस्पॉन्डिंग ऐसे rotate हो रहा था। जैसे ये मान लो पेज है, ये आपका डिवीजन है, तो ये rotate कैसे हो रहा था, ऐसे क्या हुआ है ना, तो ये rotate ऐसे हो रहा था, ऐसे rotate हो रहा है हो रहा था, ऐसे rotate हो रहा था। लेकिन अब डिवीजन को या तो आपको ऐसे rotate करना है, ऐसे इस टाइप से rotate करना है, या डिवीजन को इस टाइप से rotate करना है, ऐसे। समझ पा रहे हो आप क्या कह रहा हूं मैं, क्यों समझ पा रहे हो? अभी डिवीजन आपका था, मान लो ये डिवीजन था, ये आपका डिवीजन था, ये डिवीजन था, ये डिवीजन आपका इस टाइप से ऐसे rotate हो रहा था। लेकिन इस डिवीजन को आप इस टाइप से ऐसे rotate करना चाहते हो या ऐसे इस टाइप से rotate करना चाहते हो तो कैसे rotate करोगे, ये थ्री डी रोटेशन कहलाता है। तो इसके लिए देखो rotate करने के लिए अलग प्रॉपर्टी है, अलग प्रॉपर्टी है, क्या है, rotateX. अभी rotate rotateX किया है हमने और rotate में वैल्यू पास कर दिया। चलो हमने पास कर दिया ट्वेंटी पिक्सल या थर्टी, सॉरी थर्टी डिग्री कर दिया, थर्टी डीईजी किया। अभी देखो, अभी जब माउस ले जाओगे आप, जब माउस ले जाओगे हमने हटाया, और जब माउस ले जा रहे हो तो देखो ये rotate हो रहा है, ये ये rotate हो रहा है, लेकिन बहुत क्लियर आपको नहीं हो पा रहा है। rotate तो हो रहा है लेकिन बहुत क्लियर नहीं हो पा रहा है कि ये rotate हो रहा है। ऐसा आपको लग रहा है कि क्योंकि ये टू डी रोटेशन है, क्यों ऐसा लग रहा है कि इसकी हाइट कम हो रही है, लेकिन ये एक्चुअल में क्या हो रहा है, rotate हो रहा है। इसको अगर अच्छे तरीके से आपको देखना है तो एक प्रॉपर्टी और भी हम लोग इसमें एक वैल्यू और भी यूज करना पड़ेगा, मैं बताता हूं। देखो अभी ये क्या हो रहा है, ये एक्स एक्सिस पे आपने क्या दिया है, एक्स एक्सिस पे ये rotate X X axis wise ये rotate तो हो रहा है, लेकिन आपको ऐसा फील हो रहा है कि ये ये क्या हो रहा है, इसकी हाइट कम हो रही है, लेकिन एक्चुअल में हो क्या रहा है, ये ये rotate हो रहा है। अगर आपको देखना है तो देखो इसके लिए एक वैल्यू इसमें और पास करा, करना पड़ता है, Perspective, Perspective है ना, Perspective. अब इस, इसमें कुछ वैल्यू पास करी जाती है, स्पेस आपको रोटेशन पास करना पड़ता है। क्या, Perspective, Perspective, और इसमें आपको देखो अभी मैं बताता हूं, और इसमें उसके बाद रोटेशन पास करना पड़ता है। अब ये Perspective में वैल्यू क्या होगा, चलो मैंने अभी वैल्यू किया है Perspective की छह सौ पिक्सल। अभी देखो आप देखो, अब मैंने Perspective दिया है, इसकी वैल्यू क्या दी है, Perspective, और छह सौ स्पेस rotate कितना करना है एक्स एक्सिस पे और तीस डिग्री पे। अभी इसको रन मैं कराता हूं, देखो अब आपको दिख रहा है, यानी कि ये दिख रहा है, देखो अब आपको लग रहा है कि rotate हो रहा है, क्यों, अब आपको ये समझ आ रहा है। तो इसमें अब ये देखो, अब Perspective की वैल्यू जितना अधिक करोगे, ये इसकी वैल्यू जितना अधिक करोगे उतना ये दूर तक ये इसका विड्थ यानी कि जाएगा। देखो मैंने आठ सौ कर लिया, आठ सौ कर लिया, देखो कुछ ऐसे। चलो इसको अगर क्लियर कराने के लिए मैं आपको डायरेक्टली इसको यूज करता हूं। अभी के लिए मैं इसको डायरेक्टली इसके Perspective की वैल्यू मैं कैसे आपको चेंज होगा आपको देखना है, तो इसको मैं ऐसे समझाता हूं। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली होवर पे ना करके हमने डायरेक्टली कर दिया, इसको rotate किया, इस टाइप का rotate हो रहा है, एक्स एक्सिस पे ये rotate हो रहा है। अब इसको इंस्पेक्ट करता हूं, मैं इंस्पेक्ट करता हूं और इंस्पेक्ट करने के बाद यहाँ पे आता हूं, देखो हाँ rotateX की वैल्यू आप बढ़ाते हैं, वो अभी मैं बढ़ा के दिखाता हूं। पहले CSS पे आते हैं और यहाँ पे CSS देखो दिया गया है, इसको मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूं और यहाँ पे ये जो Perspective की वैल्यू दिया है हमने, इसकी वैल्यू को पहले आप समझो, इसको कम अधिक मैं करता हूं, देखो होता क्या है। देखो एक मिनट, लाइव चेंजेस, थोड़ा सा rotate में थोड़ा सा इसकी वैल्यू और बढ़ा देता हूं। देखो ये ऐसा हो रहा है, इस टाइप का rotate हो रहा है, इस टाइप का rotate तो हो रहा है, इस टाइप का rotate हो रहा है। अब Perspective की वैल्यू देखो मैंने इतना किया है, अब Perspective चेंज करता हूं। अगर देखोगे अगर देखोगे तो ये ऊपर का विड्थ बढ़ता जा रहा है, अगर ध्यान से देखोगे तो ऊपर का ये विड्थ बढ़ता जा रहा है। जितना आप कम करोगे, जितना आप कम करोगे, देखो ध्यान से देखो, मैं कम कर रहा हूं, Perspective की वैल्यू कम कर रहा हूं, देखो यानी कि जितना आप इसकी Perspective की वैल्यू कम करोगे ये उतना ही ज्यादा बड़ा दिखेगा। दिख रहा है कि नहीं? दिख रहा है, दिख रहा है, देखो दिख रहा है, और कम करते मैं जा रहा हूं, दिख रहा है। और जितना आप अधिक करोगे, अब इसकी वैल्यू जितना आप अधिक करोगे, मैं कम कर रहा हूं, अब इसकी Perspective की वैल्यू अधिक कर रहा हूं, उतना ही ज्यादा क्लियर होता जाएगा, देखो, और विड्थ कम होता जाएगा। मैं rotate की बात करूं, अब rotate की वैल्यू मैं कम कम अधिक करता हूं, देखो rotate की वैल्यू यहां से कम अधिक करता हूं तो ऐसे ये एक्स एक्सिस पे rotate हो रहा है, देखो, तो ये इसके साथ ऐसे, समझ आया। और वैसे ही आप अगर वाई कर दोगे, वाई कर दोगे तो ये वाई, वाई मैंने यहां से चेंज करके वाई कर लिया, तो देखो ये वाई एक्सिस पे rotate होने लगा। हम्म तो जितनी वैल्यू आप दोगे उस तरीके से आप rotate करा सकते हो, समझ आया। तो चलो अब इसकी इसकी वैल्यू हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं। अब हमको होवर पे ही करना है, तो Perspective की वैल्यू जितना अधिक करोगे उतना ही वो कम बड़ा दिखेगा, और जितना ही कम करोगे, चलो मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आता हूँ और हम्म ठीक है, देखो तो यहाँ पे अब हमने क्या किया, माउस ले जाने पे पूरे वन साइकिल एक्स एक्सिस पे मूव कराना है, वन साइकिल एक्स एक्सिस पे मूव कराना है, तो वैल्यू क्या हो जाएगी भाई, वैल्यू हो जाएगी, वैल्यू हो जाएगी क्या, देखो माउस ले गए ऐसे एक साइकिल मूव हो गया, यानी कि ये आप क्या कर रहे हो, देखो माउस होवर पे किया है ना तो इसलिए ऐसा हो रहा है, जैसे ही माउस हटेगा तो इसलिए वैसा होगा। तो मैंने क्या किया, क्या करना है भाई, जितने एंगल पे आपको rotate करना है, सिक्स डिग्री पे, सिक्सटी डिग्री पे rotate करना है, तो ये डिवीजन जैसे माउस ले जाओगे उतने एंगल पे ऐसा rotate हो जाएगा, है ना। तो ये Perspective का यूज आपने किया। और वैसे ही आपको क्या करना है, वाई एक्सिस पे भी rotate करना है, तो आप इसकी वैल्यू जितना कम करते जाओगे उतना ये जूम होके दिखेगा, बड़ा दिखेगा, जितना का जितना बड़ा अधिक करोगे उतना कम जूम होगा। तो ये Perspective आपने अभी अभी हमने कर लिया वाई, तो वाई आप कर सकते हो, तो वाई एक्सिस पे भी हो सकता है और एक साथ, है ना, तो ये वाई एक्सिस पे rotate हो रहा है, ठीक है। जितने एंगल पे आप rotate करना चाहते हो आप rotate कर सकते हो। और वैसे ही आप एक्स में करोगे, वैसे ही एक्स वाई और जेड में करोगे तो जेड बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे आपका पहले रोटेशन हो रहा था। तो देखो ये जेड वाला है, जो आप नॉर्मल रोटेशन की तरह ट्रीट करता है, तो ये जेड वाला है। तो ये रोटेशन आपको समझ आया, ऐसे रोटेशन आप लगा सकते हो। तो ये थ्री डी रोटेशन था, ठीक है। तो जितना भी rotate करना है, दोनों को एक साथ करना है तो आप, आप एक साथ कर सकते हो, दोनों अप्लाई हो जाएगा, एक्स और वाई भी, ठीक है। और ये जरूरी नहीं है कि एक्स वाई जेड को आप कैपिटल में ही लिखो, स्मॉल में भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। एक minute, rotate Y space Y, ठीक है। तो चलो इस पेज पे आते हैं। तो स्क्रीन एसेट लेना है आपको, तो इस तरह की तरीके से देखो, आपने बहुत सारे वैल्यू उसके transform के देखे, कौन कौन से देखो आपने देखा, rotate rotate केवल देखा, skew देखा, skewX देखा, skewY देखा, skew देखा, scale देखा, scaleY देखा, scale देखा, translate एक्स देखा, translate वाई देखा, translate देखा, है ना। ऐसे ही Perspective के साथ rotate एक्स वाई जेड देखा। तो ये सारी property, sorry sorry screenshot, screen share. तो चलो हम्म तो इसका आप एस एस ले लो। तो हम्म संध्या तुम रुकी हो अभी, चलो तो हमने बोला था ना कि कुछ अच्छी बताए, अच्छा बताएंगे, चलो रुकी हो तो अच्छी बात है। संध्या भाई बहुत एक्टिव रहती है, कोई भी मैसेज आता है तो रिप्लाई करती है, है ना, सबको सजेशन देती रहती है, सबको क्लास ज्वाइन कराती रहती है, इसके लिए thank you, है ना। बहुत एक्टिव रहती है रहती हो तुम संध्या, अच्छी बात है, एक्टिव रहना अच्छी बात है, ठीक है। हाँ तो एस एस ले लो, one to sixteen. Thank you बहन। क्या क्या कह रहे हो विवेक, हैं? हाँ चलो वन टू सिक्सटीन एंड Sixteen to thirty two. अब thank you thank you तुम लोग कर, करते रहो। हाँ हाँ थर्टी टू एस एस भी ले लो भाई। हम्म थर्टी टू और उसके बाद थर्टी टू के बाद लास्ट, ठीक है। हाँ रोशनी, हम्म चलो फिर आज की क्लास के लिए इतना ही रखते हैं, और कल भी आप क्लास ज्वाइन करना। टाइमिंग का देखो बहुत इशू हो रहा है स्टूडेंट को, क्लासेस ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट के पास नेटवर्क की दिक्कत है। तो मैं देखता हूँ टाइमिंग का थोड़ा सा, सुबह भी क्लास चलता है, इवनिंग में भी क्लास चलता है, तो शेड्यूल खाली नहीं है। एक से एक से दो दिन के बाद ये क्लासेस मैं मॉर्निंग आठ बजे से कर दूंगा, ठीक है ना। ये मॉर्निंग आठ से चलेगा, सही रहेगा ना? Thank you sir, आज बहुत मजा आया है। अच्छा, मजा इसलिए आया कि तुम लोगों ने आज टाइम दिया काफी देर तक। दोनों दोनों क्लास एक साथ कर दें क्या बताओ? तो हम हमको कोई दिक्कत नहीं, मुझे भी दो बार पढ़ाना पड़ता है। मॉर्निंग में दोनों क्लास एक साथ कर दूं मैं? लेकिन देखो उसमें थोड़ा सा मुझे बहुत स्लो कराना पड़ता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे बच्चे हैं और थोड़ा उनको बहुत जल्दी समझ नहीं पाते, है ना। तुम लोग थोड़ा सा तेज हो, तुम लोग को पढ़ने की आदत हो गई है, बहुत सारे टास्क कर चुके हो, तुरंत बातों को चीज़ों को समझ जाते हो, है ना। तो तुम लोगों की क्लास में मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ा भी देता हूँ काफ़ी देर तक, अब उसमें दिक्कत होता है, बहुत स्लोली पढ़ाना पड़ता है, है ना। कल की क्ला, क्लास की टाइमिंग वही ट्वेल्व पी एम से होगा, है ना, ट्वेल्व पी एम। चलो फिर आज की क्लास के लिए thank you. अब मीटिंग लीव कर सकते हो आप सभी लोगों ने अगर अटेंडेंस लगा रही हो तो। Sir four P M please. अच्छा ठीक है, मैं देखता हूँ देखता हूँ ओके। ये बताओ कि नोट कर रहे हो कि नहीं तुम लोग? एक बार मुझे नोट्स दिखा दो सभी लोग, जो भी नोट किया है मुझे नोट्स दिखा दो। क्यों दिखाओ, नोट नहीं किया है ना? शाहीन, देखो लैपटॉप नहीं दिखाना, मैं कॉपी की बात कर रहा हूं, है ना। हाँ चलो, संध्या पांडे, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। और कौन है, और कौन है इधर? नाम विपिन, नाम नहीं दिखता ना। राम कुमार गुप्ता, देखो पहले आप अपना नाम एंटर किया करो, फिर उसके बाद यूजर आईडी ना, ठीक है, जब क्लास ज्वाइन करते हो।
Techpile S T twenty one Khushboo, पता नहीं नाम पूरा नहीं दिख रहा है। तान्या बहुत बढ़िया, श्रुति बहुत बढ़िया। ये जो लोग भी यूजर आईडी से क्लास ज्वाइन करते हो उसके साथ अपना नाम भी कॉन्केट ऐड कर लिया करो, ताकि मैं नाम जान पाऊं कि क्या नाम है आपका। शिवम गुप्ता, ठीक है, शुभम बहुत बढ़िया, विपिन, खालिदा, हाँ चलो, विक्रांत, हाँ अच्छी बात है, ऐसे ही पढ़ते रहो, खूब मेहनत करते रहो। प्रीति विश्वकर्मा, श्वेता यादव, निकिता, रोहन, रोशनी, हम्म प्रज्ञा, श्रद्धा, चलो ठीक है ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। निधि सर नोट करते हैं, ओके चलो फिर आज की क्लास के लिए thank you, okay bye bye, take care. JavaScript चलेगा अभी, एच टी एम एल कंप्लीट होगा तो जावास्क्रिप्ट और डेटाबेस दोनों एक साथ ही स्टार्ट करेंगे ना, ठीक है, ओके चलो।